Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अदिति शाह और आज की क्लास में हम स्टार्ट कर रहे हैं class 12 accounts का chapter number 2 partnership fundamentals. ठीक है, तो बच्चों पार्टनरशिप जो है इसमें आपके काफ़ी सारे चैप्टर्स कवर्ड हैं। ठीक है, आप अलग-अलग टाइप की चीज़ें सीखेंगे, लेकिन ये जो चैप्टर चैप्टर नंबर 2 है, ये समझ लो कि आप कॉन्सेप्ट की पहली ईंट रखने जा रहे हो। ठीक है, तो यहाँ पर बहुत ध्यान देना है क्योंकि आगे आने वाले बाकी सारे चैप्टर्स इन सारे कॉन्सेप्ट्स पर डिपेंडेंट रहेंगे। ठीक है, तो आपका अभी शुरू से ही पार्टनरशिप के कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। एक तरह से हमारा फंडामेंटल जो ऐसा कह लो कि बेसिक चैप्टर, बेसिक कॉन्सेप्ट्स वाला चैप्टर है चैप्टर नंबर 2। ठीक है, तो Accounting for Partnership Firms में सबसे पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि पार्टनरशिप होती क्या है। ठीक है, एक सिंपल सा चलो हम कहानी, जैसे कि हमें मज़ा आता है कहानी सुनते हुए, हम हर चीज़ समझते हैं, तो आज भी हम एक कहानी सुनेंगे। क्या कहानी है, चलो हेरा फेरी तो देखी है और आपको पता है मेरा हमेशा फेवरेट एग्जाम्पल यही रहता है। चलो तो यहाँ पे धोती बना देते हैं हम बाबू भैया की। ये है हमारे कौन, बाबू भैया। तो जैसा कि आपने हेरा फेरी में देखा, ठीक है, बाबू भैया जो हैं ये अपना खुद का एक गराज चलाते हैं। ठीक है, तो बाबू भैया का क्या था, एक गराज था। ठीक है, और ये उसके क्या थे, सोल प्रोपराइटर, अकेले ये मालिक थे उसके। ठीक है, अकेले ओनर थे और अकेले ही बाबू भैया इसको चला रहे थे। ठीक है, फिर इनकी लाइफ में दो बहुत ही बड़े कार्टून लोगों ने एंट्री ली। कौन थे वो दो कार्टून? एक था हमारा चश्मिश श्याम और एक था हमारा राजू। ठीक है, तो बस पार्टनरशिप समझ जाना, बाबू भैया, राजू और श्याम, इन तीनों की कहानियां सुनते ही सुनते सुनते हम कब पार्टनरशिप समझ लेंगे आपको पता ही नहीं चलेगा। चलिए, तो बाबू भैया का अपना गराज था, वो उसके सोल प्रोपराइटर थे। फिर वो मिले श्याम और राजू से। फिर जैसा कि आपको पता है कि राजू का जो दिमाग है वो थोड़ा खुरापाती दिमाग है, उसने बोला बाबू भैया से कि अरे अब छोटा मोटा गराज में से कुछ नहीं होगा, अब हम कुछ बड़ा बिजनेस करते हैं और तीनों मिलकर करते हैं। ठीक है, तो इन तीनों ने मिलकर, तो बाबू भैया ने फिर अपना गराज जो है वो छोड़कर इन लोगों ने मिलकर एक बड़ा सा क्या खोल लिया, सपोज कार का शोरूम खोल लिया।
आया समझ में? तो इन तीनों ने एक दूसरे से हाथ मिलाया कि चलिए हम तीनों, बाबू भैया पहले अकेले बिजनेस कर रहे थे, फिर इन्होंने बोला कि अब हम तीनों मिलकर, हम तीनों अग्रीमेंट कर रहे हैं कि हम तीनों मिलकर जो है ये एक नया बिजनेस चालू कर रहे हैं, that is car का शोरूम। ठीक है, तो बस बच्चों यही है पार्टनरशिप। इन तीनों ने जो की वही है पार्टनरशिप। ये तीनों ने मिलकर जो बिजनेस करने का प्लान किया, ठीक है, यही है पार्टनरशिप। क्लियर है? तो ये तो बड़ा एक हमने स्टोरी के रूप में समझ लिया। अब इसको एक बार देख लो आप लोग, उसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं जो प्रॉपर थ्योरी है। चलिए तो आगे बढ़ रहे हैं मीनिंग एंड डेफिनेशन। सबसे पहला चीज जो हमें समझना जरूरी है पार्टनरशिप के बारे में कि पार्टनरशिप का मीनिंग क्या है और उसकी डेफिनेशन क्या है। तो पार्टनरशिप का मीनिंग कहाँ दिया हुआ है, ठीक है, तो section four, section four Indian partnership act 1932। Indian partner, partnership act क्या होता है बेसिकली, एक तरीका बच्चों ये कानून है, ये लॉ है, ठीक है, आप बिजनेस में भी पढ़ोगे ये चीज। इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932, जैसे बहुत सारे एक्ट्स होते हैं बच्चों, ठीक है, जैसे कंपनीज एक्ट भी आपने सुना होगा, तो वो कंपनीज के ऊपर लागू होता है। सिमिलरली इंडियन पार्टनरशिप एक्ट जो है वो जो Partnership Firms होती हैं उनके ऊपर लागू होता है, ठीक है। तो इस, इस बेसिकली इस एक्ट में सारे कानून दिए हुए हैं जो पार्टनरशिप को फॉलो करने पड़ेंगे, एक पार्टनरशिप फर्म को फॉलो करने पड़ेंगे, ठीक है। तो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 में सेक्शन 4 में डेफिनेशन दी गई है पार्टनरशिप की। ये याद रख लो, क्यों? क्योंकि 1 मार्क का आ सकता है, ये 1 मार्क के क्वेश्चंस पूछ सकते हैं आपसे। चलो तो क्या बोल रहा है, partnership is the relation between persons who have agreed to share the profits of a business carried on by all or any of them acting for all. क्या पढ़ा हमने, देखो क्या देखा अभी, partnership is the relation between persons. तो पार्टनरशिप क्या है, बाबू भैया, श्याम और राजू के बीच में रिलेशन, ठीक है। एक उन्होंने अग्री किया कि हम बिजनेस करेंगे मिलकर और प्रॉफिट्स जो होंगे वो हम मिल बांट के शेयर करेंगे, ठीक है। और जैसे कई बार ऐसा होगा कि बाबू भैया या श्याम या राजू में से अगर कोई अवेलेबल नहीं है तो बाकी लोग मिलके स-, तीनों के बिहाफ पे, सपोज श्याम और बाबू भैया कहीं घूमने चले गए तो राजू अकेला इन तीनों के बिहाफ पे कार शोरूम को मैनेज करेगा, ठीक है। जरूरी नहीं है कि हमेशा सब लोग प्रेजेंट रहे, जैसे आप स्लीपिंग पार्टनर का भी एक कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे आगे, ठीक है। तो ये चीज आपने डेफिनेशन देख ली, क्या है, partnership is the relation between persons, it is a relation between person who have agreed to share the profits. उन्होंने अग्री किया है कि वो अपने प्रॉफिट्स बिजनेस के जो है वो शेयर करेंगे, कैरिड ऑन बाय ऑल और any of them acting for all.
ठीक है, तो जो या तो सब लोग मिलके उस बिजनेस को कैरी करेंगे या कुछ बाकी सबके बिहाफ पे उस बिजनेस को कैरी करेंगे। तो ये है आपकी पार्टनरशिप की का मीनिंग और उसकी डेफिनेशन। तो इसको नोट कर लो। और बच्चों कॉन्सेप्ट वाला जो रजिस्टर है उसमें आपको ये सारी चीज़ें लिखनी है, क्योंकि अभी हमारे कॉन्सेप्ट वीडियो चल रहा है। जब हम क्वेश्चंस देखेंगे तब आपको न्यूमेरिकल वाले रजिस्टर में लिखना रहेगा। ठीक है, तो इसको नोट कर लो। ये हमारा हो गया मीनिंग एंड डेफिनेशन। ठीक है, तो यहाँ पर अब एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। सपोज वही यहाँ पर हमारे अकेले बाबू भैया हैं, ठीक है, सोल प्रोप्राइटर। तो बच्चों सोल प्रोप्राइटर का आप अकाउंटिंग पढ़ चुके हो, कहाँ पढ़ा है आपने? याद करो, याद करो, हमने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा है जब आप फाइनल Accounts बनाते थे, याद है? P N L, trading account, balance sheet, ये सब जो आप सोल प्रोप्राइटर का जो आप फाइनल Accounts बनाते थे, ये आपने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा है। ठीक है, और अब क्लास ट्वेल्थ में हम क्या पढ़ने वाले हैं? अगर हमने क्लास इलेवेंथ में क्या पढ़ा कि अगर अकेला इंसान एक बिजनेस को कैरी आउट करेगा तो वो किस तरह से उसके अकाउंटिंग होगी। अब हम क्लास ट्वेल्थ में पढ़ने वाले हैं, क्योंकि अब हम बड़े हो चुके हैं, कि अगर दो या दो से अधिक लोग, ठीक है, मिलकर, यह है बाबू भैया, यह है राजू और यह है श्याम, ठीक है, मैं बी आर एस ऐसे लिख रही हूँ तो आप समझ जाना, बाबू भैया, राजू, श्याम, ये तीनों मिलकर बिजनेस करेंगे। ठीक है, तो ये तीनों मिलकर जो फर्म खोलेंगे, ठीक है, उसको हम क्या बोल देंगे, इसको हम बोलेंगे पार्टनरशिप फर्म। आ रहा है समझ में? ये था सोल प्रोप्राइटर फर्म थी, ठीक है, जो बाबू भैया चला रहे थे, और जो ये लोग खोल रहे हैं तीनों मिलके, वो हो जाएगी पार्टनरशिप फर्म। ठीक है, तो बाबू भैया की थी सोल प्रोप्राइटर फर्म और वो खुद क्या थे, उसके सोल प्रोप्राइटर। सोल मतलब अकेले, सोल, ठीक है, और उसके फाइनल Accounts हमने सीख लिए। अब पार्टनरशिप फर्म की अकाउंटिंग जो है ये हम सीखेंगे क्लास ट्वेल्थ में।
ठीक है, और जो ये तीनों मिलके जो बिजनेस कर रहे हैं उसको बोलते हैं पार्टनरशिप फर्म। और इन सबको हम क्या बोलेंगे? इन सबको हम बोलेंगे पार्टनर्स। आ रहा है समझ में? ठीक है, तो इसको नोट कर लो। जितना डायग्राम के थ्रू समझोगे उतना आपको इजी हो जाएगा। चलिए, तो मीनिंग एंड डेफिनेशन देख लिया। अब देख लेते हैं क्या मीनिंग एंड डेफिनेशन में हमारी एक दो चीज़ें और बोली गई हैं, वही जो चीज़ें जो मैंने अभी आपको समझाई। The persons who have entered into a partnership with one another, ठीक है, तो पर्सन्स जो एंटर हुए हैं पार्टनरशिप में एक दूसरे के साथ इंडिविजुअली आर कॉल्ड पार्टनर्स। ठीक है, तो यहाँ पे कौन है पर्सन्स? बाबू रा, बाबू भैया, राजू और श्याम, ये तीनों पर्सन्स हैं जो इंडिविजुअली एक दूसरे के साथ एंटर हुए हैं किसमें? पार्टनरशिप में। ठीक है, मिलजुल कर काम करने के लिए तैयार हुए हैं, तो उनको हम क्या बोल रहे हैं? पार्टनर्स। ठीक है, और इन तीनों ने मिलकर जो बिजनेस खोला उसको हम क्या बोलेंगे? पार्टनरशिप फर्म। तो अकेले इंसान को अगर मैं सिर्फ बाबू भैया की बात करूं या सिर्फ राजू की बात करूं या सिर्फ श्याम की बात करूं इंडिविजुअली, तो इन तीनों को क्या बोलेंगे? ये बाबू भैया पार्टनर है, राजू पार्टनर है, श्याम पार्टनर है। बट जब तीनों को कलेक्टिवली देखेंगे तो ये क्या होंगे? तीनों मिलाकर पार्टनरशिप फर्म। ठीक है, तो अलग अलग देखोगे तो पार्टनर्स, और तीनों को मिला के देखोगे तो क्या? पार्टनरशिप फर्म, उनको हम बोलेंगे फर्म। ठीक है, तो the person who have entered into a partnership with one another individually are called partners and collectively a firm. ठीक है, तो अलग अलग अगर देखोगे तो मैं यहाँ पे एक ड्राइंग बना देती हूँ, अलग अलग यहाँ पे ऐसा कर लेते हैं, तो ये हो जाएंगे हमारे पार्टनर्स। ठीक है, और अगर इनको हम कलेक्टिवली देखेंगे, ठीक है, इनको हम कलेक्टिवली देखेंगे तो ये क्या हो जाएंगे? फर्म। क्लियर है इतना? चलो, the name under which the business is carried is called firm name. तो जिस नाम से उन्होंने अपना बिजनेस खोला है, ठीक है, जिस नाम के अंडर वो बिजनेस को कैरी कर रहे हैं उसको हम क्या बोलेंगे? Firm name. एग्जाम्पल, एग्जाम्पल बाबू भैया, राजू और श्याम ने डिसाइड किया कि हम अपनी कंपनी का अपना जो शोरूम है उसका नाम क्या रखेंगे? हम रखेंगे बी आर एस हेरा फेरी।
ठीक है, तो बी आर एस हेरा फेरी मतलब बाबू भैया, राजू, राजू और श्याम, इन हेरा फेरी, ये इनका पूरा एक हो गया फर्म नेम। आया समझ में? तो इन्होंने सपोज ये नाम दे दिया अपनी फर्म का, जो उन्होंने कार शोरूम खोला है, या सिर्फ इसको लिख लो हेरा फेरी, तो कंफ्यूजन नहीं होगा। ठीक है, तो हेरा फेरी कंपनी जो है इनकी क्या हो जाएगी, इनका फर्म नेम हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है? तो ये दो पॉइंट्स और हैं जो मीनिंग और डेफिनेशन में है। तो यहाँ पर आपने बच्चों आपका मीनिंग और डेफिनेशन पूरा पार्टनरशिप फर्म का जो था वो समझ लिया है। अब एक छोटा सा कॉन्सेप्ट हम और समझ लेते हैं इसके बाद, नेचर ऑफ पार्टनरशिप। तो मीनिंग और डेफिनेशन समझने के बाद पार्टनरशिप का नेचर समझना है। ठीक है, तो नेचर क्या है? अब इस नेचर को हम दो एंगल से देखेंगे, एक एंगल होगा अकाउंटिंग का और एक एंगल होगा लीगल मतलब लॉ का। ठीक है, तो अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से क्या बोला गया है कि separate business entity from its, from its partner. तो जो पार्टनरशिप फर्म और पार्टनर को अलग-अलग एंटिटी माना गया। जैसे आपको याद है आपने पढ़ा था इलेवेंथ क्लास में, हमारे बचपन में पढ़ा था आपने, क्या पढ़ा था कि एक इंडिविजुअल और उसका बिजनेस जो है वो दोनों सेपरेट लीगल एंटिटी होते हैं, दोनों को अलग-अलग इंसान, दोनों को अलग-अलग इंडिविजुअल माना गया है। ठीक है, तो similarly accounting point of view से यहाँ पर भी हमारी जो पार्टनरशिप फर्म है, तो यहाँ पे बोला गया है कि पार्टनरशिप फर्म एक अलग इंसान है और जो पार्टनर्स हैं वो एक अलग इंसान है। ठीक है, तो दोनों अलग-अलग इंसान हैं। तो ये आपका कौन बोल रहा है, अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू। ठीक है, तो वो क्या बोलेगा कि हम हमेशा बच्चों क्या करेंगे, फिर जो अकाउंटिंग सीखेंगे हम इस चैप्टर में और आने वाले अगले चैप्टर्स में, वो हम पार्टनरशिप फर्म के एंगल से सीखेंगे। जैसे याद है हम जब फाइनल Accounts बनाते थे तो हमेशा हम बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से अकाउंटिंग करते थे, तो सिमिलरली यहाँ पर भी जो हम अकाउंटिंग करेंगे वो पार्टनरशिप फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से अकाउंटिंग करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे बोल दिया गया है कि पार्टनरशिप फर्म और पार्टनर्स दोनों अलग-अलग सेपरेट आइडेंटिटीज हैं, दोनों अलग इंसान हैं। ठीक, लीगल पॉइंट ऑफ व्यू में क्या बोल रहा है, नहीं, not a separate legal entity, दोनों नहीं है, not a separate legal entity from its partners since the firm's debts can be paid from private assets of the partners if the firm is not able to pay its liabilities. तो यहाँ पर क्या बोल दिया गया है कि पार्टनरशिप फर्म, ये हमारी पार्टनरशिप फर्म और जो पार्टनर्स हैं ठीक है, ये दोनों अलग नहीं हैं, इनको सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं माना गया है। ठीक है, तो अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बोला गया दोनों अलग इंसान हैं और लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से बोला है कि दोनों अलग इंसान नहीं हैं। ठीक है, क्यों क्यों नहीं है? क्योंकि सपोज करो partnership फर्म, partnership फर्म ने कुछ उधारी ली है, कोई लोन लिया है, और अगर वो लाइबिलिटीज़ को पार्टनरशिप फर्म पे नहीं कर पा रहा तो फिर जो पार्टनर्स हैं उनके घर भी बिक सकते हैं उस लाइबिलिटी को मीट करने के लिए। ठीक है, तो सपोज बाबू भैया, राजू और श्याम, इन्होंने अपना बिजनेस खोला हेरा फेरी कंपनी, लेकिन सपोज उन्होंने इतनी उधारी ले ली कि अब वो खड़क सिंह को पेमेंट ही नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है, तो क्या होगा, अब इनका गराज, इनका घर सब कुछ बिकेगा और उसके बाद खड़क सिंह को पेमेंट होगा। ठीक है, तो मतलब लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर पार्टनरशिप फर्म जो है वो अपनी लाइबिलिटीज को मीट नहीं कर पा रही है तो पार्टनर्स को अपने खुद के पर्सनल असेट्स बेच के उस लाइबिलिटी को मीट करना पड़ेगा। ठीक है, वही बात बोली गई है। It is not a separate legal entity from its partners since the firm's debt, firm की जो उधारियां हैं, जो डेट्स हैं, that can be paid from private assets, private assets of the partners if the firm is not able to pay its liability. अगर फर्म अपनी लाइबिलिटी नहीं पे कर पा रही तो पार्टनर्स को अपने पर्सनल असेट्स बेच के उस फर्म की ज़रूरत को पूरा करना पड़ेगा, फर्म की लाइबिलिटीज़ को मीट करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू और लीगल पॉइंट ऑफ व्यू, बस ये दो पॉइंट ऑफ व्यू हैं जो आपको नेचर ऑफ पार्टनरशिप में समझने थे। ठीक है, इसको नोट कर लो। चलिए, तो नेचर ऑफ पार्टनरशिप देख लिया। एक और हम देख रहे हैं कॉन्सेप्ट क्या है, फीचर्स या कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पार्टनरशिप। तो अभी तक आपने मीनिंग और डेफिनेशन समझ लिया पार्टनरशिप का, आपने नेचर समझ लिया, अब देखना है कि पार्टनरशिप के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स, क्या फीचर्स हैं। ठीक है, जैसे हमारे मोबाइल में फीचर्स होते हैं उसी तरह से पार्टनरशिप के क्या फीचर्स हैं, चलो वो देख लेते हैं। सबसे पहले पहला फीचर हम जो देखने जा रहे हैं वो है टू और मोर पर्सन्स। तो बच्चों ये बड़ी सिंपल सी बात है, है ना, कम से कम दो लोग तो लगेंगे पार्टनरशिप करने के लिए। अगर बाबू भैया ये सोचें कि मैं तो अकेला ही पार्टनरशिप करूंगा, तो बच्चों क्या वो पॉसिबल है? नहीं। अगर आप अकेले बिजनेस कर रहे हो तो फिर आप इवेंचुअली सोल प्रोप्राइटर ही बन जाओगे। ठीक है, तो पार्टनरशिप आपस में अग्रीमेंट होने के लिए दो या दो से अधिक लोगों का होना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो बस पहला फीचर ये हो गया टू और more persons, that means minimum at least दो लोग तो चाहिए ही चाहिए पार्टनरशिप करने के लिए।
ठीक, और मैक्सिमम कितने हो सकते हैं? तो बच्चों कंपनीज मिसलेनियस रूल्स 2014 ने में मेंशन किया हुआ है कि मैक्सिमम 50 लोग होने चाहिए, उससे ज़्यादा लोग पार्टनर्स नहीं बन सकते। समझ में आ गया? तो बस दिमाग में रखो, टू और मोर पर्सन्स एक फीचर है जिसमें मिनिमम दो पर्सन्स और मैक्सिमम 50 लोग मिलकर एक पार्टनरशिप फर्म बना सकते हैं। ठीक है, तो मिनिमम और मैक्सिमम की लिमिट आपने देख ली। दूसरा पॉइंट है अग्रीमेंट। तो पार्टनरशिप का अग्रीमेंट कैसे हो सकता है? सपोज बाबू भैया ने बोला राजू और श्याम से, चलो अपन मिलकर एक बिजनेस करते हैं पार्टनरशिप में, अपन तीनों पार्टनर्स हैं, ठीक है, और वो लोग उन्होंने अग्री कर लिया कि ठीक है बाबू भैया अपन सब मिलकर अपना शोरूम खोलते हैं। तो ये क्या हुआ? ये उन्होंने एक ओरली, ठीक है, बस मुंह जबानी उन्होंने बात कर ली कि हम पार्टनर बन जाएंगे और वो पार्टनर बन गए। ठीक है, तो क्या ये वैलिड है? जी बच्चों, बिल्कुल वैलिड है। तो भले ही आपने ओरली बोल के पार्टनरशिप में एंटर करे हो, आप ओरली बोल के आपने अग्रीमेंट किया है, या बाबू भैया ने बोला कि ये पेज है रिटर्न फॉर्म में, मैं अग्री कर रहा हूं कि मुझे तुम लोगों के साथ पार्टनरशिप में एंटर होना है, सबने रिटर्न फॉर्म उसमें रिटर्न उस पर अग्रीमेंट पे साइन किया और उसके बाद उनका एक रिटर्न अग्रीमेंट हुआ, लिखित अग्रीमेंट हुआ कि वो तीनों पार्टनरशिप में बिजनेस कैरी आउट करेंगे। ठीक है, तो वो भी वैलिड होगा। ठीक है, जनरली बच्चों हमें प्रेफर क्या करना चाहिए कि रिटर्न हो, क्योंकि क्या बोलते हैं, बोला हुआ कोई भी पलट सकता है, लेकिन जो चीज़ लिखी हुई है वो लिखी हुई है, ठीक है, उसको कोई बदल नहीं सकता। ठीक, तो ये कहीं ना कहीं एक सेफ ऑप्शन होता है, लेकिन बोथ आर वैलिड ऑप्शंस, ये आपको हमेशा याद रखना है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि ओरल अग्रीमेंट अलाउड नहीं है, ये ऐसा नहीं होता। ठीक है, पार्टनरशिप आप मुंह जबानी भी और लिख के भी दोनों वे में आप पार्टनरशिप में एंटर कर सकते हो। ठीक है, पार्टनरशिप का अग्रीमेंट कर सकते हो। चलो तीसरा फीचर समझते हैं, लॉफुल बिजनेस। लॉफुल बिजनेस मतलब क्या? अब आपको तो पता ही है कि राजू का कैरेक्टरिस्टिक कैसा है, ठीक है, उसका एक खुरापाती दिमाग है, है ना, वो दिमाग हमेशा उसका उल्टा चलता है। उसने बोला अरे बाबू भैया कहाँ लगे हो ये कार का शोरूम वोरूम खोलने में, हम तो बैंक लूटते हैं, अपन तो हेरा फेरी करते हैं, है ना, एक दस, दस करोड़ का बीस करोड़ करते हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें इसमें राजू का दिमाग चलने लगा। ठीक है, तो बच्चों क्या ये पॉसिबल है? नहीं। ठीक है, तो सिर्फ और सिर्फ जो लॉफुल और जो लीगल एक्टिविटीज़ हैं आप उन्हीं को कैरी आउट कर सकते हो पार्टनरशिप करके। ठीक है, इलीगल एक्टिविटीज़ अलाउड नहीं है। तो अगर ये लोग बोलते हैं कि हम पार्टनरशिप फर्म बना रहे हैं बैंक लूटने के लिए, ठीक है, या ड्रग्स बेचने के लिए, ठीक है, या स्मगलिंग करने के लिए, तो क्या ये अलाउड है? नहीं। इलीगल एक्टिविटीज़ को आप नहीं परफॉर्म कर सकते पार्टनरशिप, उसमें पार्टनरशिप फर्म नहीं परफॉर्म कर सकती, ठीक है, बिजनेस कैरी आउट नहीं कर सकते। Business should be very much legal, very much lawful. चलिए नेक्स्ट, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, ठीक है। तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या है भाई? हमने डेफिनेशन पढ़ी है क्या, कि तीन लोग, तीन या दो से दो, दो या दो से ज़्यादा लोग जो इंडिविजुअल्स हैं वो मिलकर डिसाइड करते हैं कि साथ में बिजनेस करेंगे और जो प्रॉफिट होगा वो बांटेंगे, है ना। किस रेशियो में बांटेंगे? क्या तीनों बराबर बराबर बांटेंगे या कोई बीस परसेंट लेगा, कोई चालीस परसेंट लेगा, है ना, कोई इस तरह से बांटेंगे, या मतलब वो सब पूरा एक उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो का आप एक अलग से चैप्टर पढ़ोगे, ठीक है। तो किस रेशियो में वो प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे सारे पार्टनर्स आपस में, ठीक है, वो आपका एक फीचर हो गया किसका, पार्टनरशिप का। तो इसमें एक बात बोली गई है बड़ी इंपॉर्टेंट, क्या? It is compulsory to share profit but not compulsory to share loss. मतलब क्या हुआ इसका? मतलब ये हुआ, ये है हमारे तीन पार्टनर्स, कौन है? बाबू भैया, ये हो गया हमारा राजू और ये हो गया हमारा श्याम, ठीक है। अब बाबू भैया ने बोला कि भाई देवा रे देवा, तीस करोड़ का हमारा जो हम काम कर रहे हैं, सपोज तीस करोड़ का प्रॉफिट हुआ, उन्होंने बोला कि भाई अगर प्रॉफिट होगा तो ही, तो मुझे चाहिए प्रॉफिट, ठीक है, मैं प्रॉफिट शेयर करूंगा, लेकिन लॉस हुआ तो भाई राजू और श्याम तुम निपटना, मैं उसमें भागीदारी नहीं लूंगा, ठीक है। तो यहां पर अगर प्रॉफिट होता है सपोज थर्टी करोड़ का, ठीक है, तो इन तीनों में बराबर बढ़ जाएगा। सपोज उनका सपोज शेयरिंग रेशियो इक्वल रखा है इन्होंने, तो दस करोड़ दस करोड़ दस करोड़, तीनों को दस करोड़ दस करोड़ मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन सपोज लॉस हुआ इनका थर्टी करोड़ का, ठीक है, तो बाबू भैया ने क्या बोला है कि भाई प्रॉफिट होगा तो ही हम आएंगे, तो ही हमको बांटना है ना, लॉस होगा तो हमसे पूछना भी मत, तुम दोनों निपटना, ठीक। तो ऐसा क्या पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल है बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर बाबू भैया कुछ भी उनको नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर जो लॉस होगा वो दोनों ये लोग भुगतेंगे, राजू और श्याम। तो पंद्रह करोड़ पंद्रह करोड़ का नुकसान ये लोग भुगतेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बाबू भैया जो हैं, बाबू भैया क्या हो जाएंगे? बाबू भैया हो जाएंगे हमारे Partner in profits only. तो भाई बाबू भैया भी कम थोड़ी ना है। बाबू भैया ने बोला प्रॉफिट होगा तो भाई मैं मुझे देना, लॉस हुआ तो भूल जाना, मैं नहीं उठाऊंगा लॉस। तो इसलिए बाबू भैया को क्या बोलेंगे? पार्टनर इन प्रॉफिट्स ओनली। ठीक है, जो पार्टनर सिर्फ प्रॉफिट्स ही प्रॉफिट ही शेयर कर रहा है, लॉस को शेयर करने से मना कर देता है, उसको हम बोलते हैं पार्टनर इन प्रॉफिट्स ओनली। आया समझ में? तो ये प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो का आपका फीचर कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक देख रहे हैं हम, म्यूचुअल एजेंसी। तो म्यूचुअल एजेंसी का मतलब क्या होता है? तो बच्चों पार्टनर्स का ना इतना प्यारा और इतना अनोखा रिलेशन होता है। क्या होता है कि partners are principal as well as agents. तो प्रिंसिपल क्या होता है? प्रिंसिपल क्या होता है? मतलब पार्टनर्स जो है एक दूसरे के बॉस भी हैं और एक दूसरे के एम्प्लॉय भी हैं। ठीक है, सपोज करो बाबू भैया ने बोला राजू और श्याम को कि तुम लोग ये वाला काम संभालो, तो यहाँ पे बाबू भैया क्या बन गए? बॉस बन गए, और राजू और श्याम क्या बन गए? एम्प्लॉयज बन गए। ठीक है, उनके नौकर बन गए। जैसे राजू ने बोला कि बाबू भैया और श्याम तुम लोग ये वाला चीज संभालो बिजनेस का, तो यहाँ पे राजू कौन बन गया? प्रिंसिपल बन गया। ठीक है, बॉस बन गया। और श्याम और बाबू भैया क्या बन गए? एजेंट्स, या आप बोल सकते हो एम्प्लॉयज या नौकर। ठीक है, तो एक ऑर्डर देगा तो बाकी के पार्टनर्स मानेंगे। इस तरह का इनका रिलेशन होता है कि पार्टनर्स जो होते हैं वो प्रिंसिपल भी होते हैं, मतलब एक दूसरे के बॉस भी होते हैं और एक दूसरे के एम्प्लॉयज या नौकर भी होते हैं। आया समझ में? एक पॉइंट और है म्यूचुअल एजेंसी में, business can be carried on by all और any of them acting for all. अब सपोज करो बाबू भैया जो है पड़ गए बीमार, ठीक है, तो बाबू भैया ने बोला कि यार राजू और श्याम तुम लोग संभाल लो, अभी तो मैं पंद्रह दिन नहीं आ पाऊंगा। ठीक है, क्योंकि बाबू भैया को बहुत आदत थी पीने की, तो वो पड़ गए बीमार। तो अब क्या होगा बच्चों, राजू और श्याम जो है वो पार्टनरशिप फर्म को चलाएंगे तीनों पार्टनर्स के बिहाफ पे, भले ही बाबू भैया नहीं आ रहे। ठीक है, सपोज करो बाबू भैया भी नहीं आ पा रहा है और श्याम भी नहीं आ पा रहा, तो अकेला राजू भी पार्टनरशिप फर्म को रन कर सकता है तीनों के बिहाफ पे। ठीक है, वो एक्ट कर सकता है, एक्शंस ले सकता है तीनों के सारे पार्टनर्स के बिहाफ पे। तो बस यही बात है, business can be carried on by all, या तो सब लोग मिलके बिजनेस कैरी कर सक कैरी आउट कर सकते हैं, ठीक है, या any of them acting for all, या उनमें से कुछ लोग पूरा बिजनेस कैरी आउट करते हैं, कर सकते हैं बाकी सबके बिहाफ पे। ये हमने डेफिनेशन में भी पढ़ा था। ठीक है, तो अकेला अकेला राजू भी पूरा बिजनेस को कैरी आउट कर सकता है इन तीनों के बिहाफ पे, ठीक है, और या तो तीनों के तीनों मिलकर भी बिजनेस को कैरी आउट कर सकते हैं। तो इस तरह का म्यूचुअल एजेंसी रिलेशन होता है पार्टनर्स के बीच में। ठीक है, तो चलो एक बार जल्दी से रिवाइज कर लो क्या क्या फीचर्स हैं। टू और मोर पर्सन्स, मिनिमम दो और मैक्सिमम पचास लोग तो होने ही चाहिए पार्टनरशिप में, ठीक है। और पचास लोगों की लिमिट किसमें मेंशन की गई है? कंपनीज मिसलेनियस रूल्स 2014 में। अग्रीमेंट ओरल भी हो सकता है, रिटर्न भी हो सकता है, दोनों वैलिड है। बिजनेस लॉफुल होना चाहिए, इलीगल एक्टिविटीज कैरी आउट नहीं कर सकते आप पार्टनरशिप में। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो मतलब शेयर कंपलसरी है, प्रॉफिट शेयर करना कंपलसरी है, ठीक है, वो तो आपको सब में बांटना ही पड़ेगा। लेकिन अगर कोई पार्टनर चाहता है कि वो लॉस में ना हिस्सेदारी या भागीदारी ना ले तो वो उसका ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ पे बाबू भैया ने मना कर दिया था कि मैं लॉस नहीं झेलूंगा, जो लॉस होगा तुम लोग देखोगे, तो वो पॉसिबल है, ठीक है। तो it is compulsory to share profit, लेकिन लॉस को शेयर करना कंपलसरी नहीं है, लेकिन प्रॉफिट को शेयर करना कंपलसरी है। म्यूचुअल एजेंसी मतलब म्यूचुअल एजेंसी में हमारा पार्टनर्स का रिलेशनशिप बताया कि पार्टनर्स जो हैं वो प्रिंसिपल भी हैं और एजेंट्स भी हैं, एक दूसरे के मालिक भी हैं, एक दूसरे के नौकर भी हैं, एक दूसरे के बॉस भी हैं, एक दूसरे के एम्प्लॉयज़ भी हैं, ठीक है। Business can be carried on by all और any of them acting for all. तो या तो सब लोग मिलजुल के बिजनेस कैरी आउट कर सकते हैं या उनमें से कुछ लोग बाकी सबके बिहाफ पे बिजनेस कैरी आउट कर सकते हैं। तो इस तरह का रिलेशनशिप होता है पार्टनर्स का, ठीक है। तो ये आपने फीचर्स और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पार्टनर्स भी देख लिए, तो इसको भी नोट कर लो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो फीचर्स देखने के बाद हम फोर्थ पॉइंट देख रहे हैं राइट्स ऑफ पार्टनर्स, ठीक है। तो आपने फीचर्स ऑफ पार्टनरशिप देख ली, क्या क्या फीचर्स होते हैं। अब हम देखेंगे कि हर पार्टनर का क्या अधिकार होता है, क्या राइट्स होते हैं, ठीक। तो चलो सबसे पहले देखते हैं, every partner has the right to, सबसे पहला participate in the management of the business. तो हर पार्टनर का क्या राइट है कि वो जो डे टू डे एक्टिविटीज़ हैं, ठीक है, डे टू डे जो मैनेजमेंट है बिजनेस का, उसमें वो पार्टिसिपेट करेगा, ठीक है, उसमें वो भाग लेगा। Second, be consulted about the affairs of the business, ठीक है। तो जैसे आपको पता है क्या कि जैसे कई बार जैसे बाबू बाबू भैया, आपने हेरा फेरी देखी होगी, तो बाबू भैया, राजू और श्याम, ये तीनों हम पार्टनर्स का एग्जाम्पल लेके चल रहे थे। तो राजू जो है वो क्या करता है, मन से डिसीजन ले लेता है और कुछ भी हरकतें कर देता है, ठीक है, उल्टे सीधे चीज़ें कर देता है, ठीक है, और श्याम और बाबू भैया को बताता नहीं है, ठीक। तो यहाँ पर क्या होता है, अगर उन्होंने बोल दिया है कि पार्टनर का क्या राइट है कि उससे कंसल्ट किया जाए, उससे एडवाइस लिया जाए, कोई भी इंपॉर्टेंट डिसीजन लेने के पहले, ठीक है, उससे एक बार पूछा जाए, कंसल्ट किया जाए। तो सिमिलरली अब जब राजू और बाबू भैया और श्याम, जब ये तीनों पार्टनर्स बनेंगे, तो अब राजू ऐसी हरकतें नहीं कर सकता, उसको इंपॉर्टेंट डिसीजंस जो लेने हैं बिजनेस को चलाने के लिए, उसके रिगार्डिंग उसको एडवाइस लेना पड़ेगा किससे, कंसल्ट करना पड़ेगा किससे, बाबू भैया से भी और श्याम से भी, ठीक है।
चलो next, inspect books of account and have a copy of it. ठीक है, तो अगर पार्टनर चाहे तो पार्टनर के पास अधिकार है कि वो अपने बुक्स ऑफ Accounts का इंस्पेक्शन कर सकता है, मतलब चेक कर सकता है कि प्रॉपरली सारी चीज़ें मेंटेन हो रही हैं कि नहीं। ठीक है, कुछ गलत तरीके से तो रिकॉर्ड नहीं हो रहा, तो उसका इंस्पेक्शन वो कर सकता है and have a copy of it, और उसकी कॉपी रखने का भी उसके पास अधिकार है, राइट है। ठीक है, क्लियर हो गया इतना। चलो next, every partner has the right to share profits और losses with others in the agreed ratio. तो हर पार्टनर का क्या अधिकार है कि वो प्रॉफिट हो या लॉस हो उसको शेयर करेगा बाकी लोगों के साथ, जो भी उनका आपसी अग्रीड रेशियो, जो भी उन्होंने रेशियो पे अग्री किया है कि किस रेशियो में वो लोग प्रॉफिट को या लॉस को बांटने वाले हैं। ठीक है, क्लियर हो गया इतना। चलिए नेक्स्ट है राइट क्या है एक और, not to allow the admission of a new partner. ठीक है, तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, क्या है, इस पे स्टार लगा लो। हर पार्टनर का अधिकार है कि अगर कोई नया पार्टनर का एडमिशन होना करवाना चाहता है, अपने हमारी पार्टनरशिप में कोई नया इंसान आना चाहता है, तो कोई भी पार्टनर के पास अधिकार है कि वो उस एडमिशन को मना कर सकता है। एग्जाम्पल, ठीक है, एग्जाम्पल आपने मैक्सिमम लिमिट सोच देखी है, क्या मैक्सिमम लिमिट होती है पार्टनर्स, पार्टनरशिप में? 50 लोग हो सकते हैं। ठीक है, तो 50 पार्टनर्स हैं एक फर्म में, और अगर एक फर्म में 50 पार्टनर्स हैं, इसमें कोई एक नया व्यक्ति एडमिशन लेना चाहता है, ठीक है, सपोज ए, तो ए जो है वो एडमिशन लेना चाहता है फर्म में, और उसमें हमारे चलो यहाँ पे ले लेते हैं 48 पार्टनर्स ले लेते हैं, क्योंकि 50 से ऊपर तो जा ही नहीं सकते, 48 पार्टनर्स ले लेते हैं। ठीक है, तो 48 पार्टनर्स ऑलरेडी थे फर्म में बच्चों, और ए जो है वो एडमिशन लेना चाहता है। ठीक, अब 48 पार्टनर्स में से 47 पार्टनर्स बोले कि आ जाओ ए, स्वागत है तुम्हारा। 47 पार्टनर्स ने अग्री कर दिया कि ए, ए को एडमिशन देने के लिए अग्री कर दिया, उसने पॉजिटिव वोट कर दिया। ठीक है, लेकिन एक पार्टनर था, ठीक है, एक पार्टनर जो है उसने मना कर दिया, उसने अग्री नहीं किया, वो नहीं चाहता कि ए इस फर्म को ज्वाइन करे। ठीक है, तो वैसे देखा जाए बच्चों तो मेजॉरिटी वाइज 47 पार्टनर्स ने हाँ बोल दिया है, तो फिर ए को तो आ जाना चाहिए, एक पार्टनर के बोलने से क्या फर्क पड़ता है, है ना, हम तो ऐसे ही सोचते हैं। लेकिन देखो यही तो शक्ति है, ठीक है, राइट ऑफ पार्टनर की, यही तो अधिकार दिया गया है कि एक पार्टनर ने भी, एक पार्टनर ने भी अगर मना कर दिया एडमिशन से, ठीक है, तो ये नया पार्टनर ज्वाइन नहीं कर सकता।
ठीक है, तो यहाँ पर हम एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट लिख लेते हैं, क्या? For admission of a new partner consent of all, ठीक है, ब्रैकेट में मैं लिख रही हूं each and every partner is required. ठीक है, तो कभी भी अगर एडमिशन होना है किसी नए पार्टनर का तो consent of all each and every, each and every मैंने जानबूझ के लिखा कि एक एक पार्टनर का हाँ बोलना जरूरी है उसका एडमिशन होने के लिए, तभी वो नया पार्टनर जो है वो एडमिट हो सकता है, तभी वो नया पार्टनर ज्वाइन कर सकता है फर्म को। क्लियर है इतना? ठीक है, एक भी पार्टनर ने मना कर दिया तो दूसरा जो इंसान एडमिशन के लिए बोल रहा है वो एडमिशन नहीं ले सकता पार्टनरशिप फर्म में। एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि हम कहानी लेके चल रहे हैं हेरा फेरी वाली। तो बाबू भैया, राजू और श्याम, ठीक है, इन तीनों ने अपना पार्टनरशिप खोला, ये तो हम देख चुके हैं, ठीक है, हेरा फेरी कंपनी के नाम से। अब जो राजू है तो उसमें आपको तब्बू का कैरेक्टर पता है, अनुराधा करके जो थी, चश्मा लगाती थी, ठीक है, जो श्याम की उससे जनरली लड़ाई चलती थी। तो जो राजू है वो बोलता है कि अब हम मुझे एक नया और पार्टनर इसमें हमें ज्वाइन करवाना है, वो है तब्बू, ठीक है, वो अनुराधा जो है वो ज्वाइन करेगी। लेकिन बाबू भैया ने भी बोला ठीक है, बाबू भैया तो खुश हो गए कि ठीक है भैया एक लड़की हमारा फर्म ज्वाइन करेगी, ठीक है। राजू तो वैसे भी रेडी था, लेकिन श्याम ने मना कर दिया, श्याम ने मना कर दिया कि नहीं, अनुराधा या तब्बू जो है ये हमारी फर्म को ज्वाइन नहीं करेगी, मैं अग्री नहीं करता। तो क्या श्याम के पास ये राइट है? यस, ठीक है, भले ही बाबू भैया और राजू दोनों तैयार हैं, मेजॉरिटी तैयार है, लेकिन अगर श्याम ने मना कर दिया, एक पार्टनर ने भी मना कर दिया, तो जो नया पर्सन है वो हमारा फर्म को नहीं ज्वाइन कर सकता, जो हमारे फर्म में एडमिशन नहीं ले सकता। क्लियर हो गया? तो ये थे आपके बच्चों राइट्स ऑफ पार्टनर, ठीक, इसको नोट कर लो और कुछ भी कंफ्यूजन हो, डाउट हो तो पूछ लो, ठीक। तो क्लियर हो गया आपको क्या क्या राइट्स हो गए? Participate in the management of the business, ठीक है, consulted about the affairs, ठीक है, कंसल्टेशन लेना ज़रूरी है पार्टनर्स से। Inspect books of account, books of accounts को चेक कर सकता है, ठीक है। Share profits and losses in the agreed ratio and not to allow the admission of a new partner. तो ये सारे राइट्स हो गए, ठीक है। तो बच्चों आज के लेक्चर में हम लोगों ने फंडामेंटल्स के, हमारा ये पार्ट वन वाला वीडियो है, अभी आगे भी और काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट्स हैं। मैं एक साथ सारे कॉन्सेप्ट इसलिए आप, आपके ऊपर नहीं डाल रही हूँ, वरना आप थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाएगा। इसलिए कॉन्सेप्ट्स को हम पार्ट पार्ट में पढ़ेंगे ताकि आराम से आज का वीडियो आप देखो और आपके दिमाग में थोड़ा चीज़ें सिंक इन हो, थोड़ी आपके सबकॉन्शियस माइंड में चीज़ें बैठेंगी, फिर हम नेक्स्ट टॉपिक पे, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट वाले पार्ट पे आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल आराम से पढ़ो लेकिन सॉलिड पढ़ो, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। तो आज हमने बच्चों क्या क्या देख लिया, जल्दी से एक बार देख लेते हैं। हमने पार्टनरशिप का मीनिंग एंड डेफिनेशन समझ लिया, ठीक है। उसके बाद हमने नेचर ऑफ पार्टनरशिप समझी, जिसमें हमने अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू और लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से देख लिया। उसके बाद हमने फीचर्स और कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पार्टनरशिप समझी, जिसमें हमने म्यूचुअल एजेंसी क्या होता है, है ना, मिनिमम लिमिट मैक्सिमम लिमिट क्या होती है, ये सब चीज़ें हमने काफ़ी सारे फीचर्स देखे पार्टनरशिप के, ठीक है। एंड अभी चौथा टॉपिक हमने देखा कि पार्टनर्स के क्या-क्या अधिकार हैं, ठीक है, क्लियर हो गया इतना। तो आज हमारा जो कॉन्सेप्ट पार्ट वन वाला वीडियो है फंडामेंटल्स, पार्टनरशिप फंडामेंटल्स का, वो यहाँ पर फिनिश होता है। आज के लेक्चर में हम कर रहे हैं class 12 accounts का चैप्टर नंबर टू, जिसका नाम है पार्टनरशिप फंडामेंटल्स, ठीक है। तो बच्चों हम लोग अभी पार्टनरशिप के बिल्कुल बेसिक्स पर हैं और बेसिक्स समझ रहे हैं। हमारा एक कॉन्सेप्ट पार्ट वन वाला वीडियो जिसमें हमने अलग-अलग चीज़ें समझी, मीनिंग एंड डेफिनेशन क्या है पार्टनरशिप की, हमने समझा नेचर क्या है पार्टनरशिप का, हमने देखा हमारा फीचर्स और कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है पार्टनरशिप के, और पार्टनर के राइट्स क्या होते हैं, ये सब चीज़ें हमने प्रीवियस वीडियो में देखी, ठीक है। तो अभी ये वीडियो देखने के पहले अगर आपने फर्स्ट वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप वो देखिए, उसके बाद फिर यहाँ से आइए। चलिए, तो हमने चार टॉपिक्स प्रीवियस वीडियो में देख लिए, अब हम आगे वाले बचे हुए जो कॉन्सेप्ट है उस पर आगे बढ़ रहे हैं। फिफ्थ टॉपिक में मैं आपको कुछ बेसिक टर्म्स और कॉन्सेप्ट्स बताना चाहती हूँ, और ये आपको पता है इलेवेंथ में भी हम पढ़ चुके हैं। आपको याद है आपने इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पढ़ा है, आपने इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स पढ़ा है, याद आ रहा है, आपने सैलरी पढ़ा है, बस यही सब आपको पढ़ना है। लोन और या एडवांस क्या होता है ये सब पढ़ा है। तो बस अब आपको बड़ा इजी हो जाएगा। बस अभी आपको सोल प्रोपराइटर की तरह नहीं सोचना है, आपको पार्टनरशिप के हिसाब से सोचना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम एक कहानी सुनने जा रहे हैं जिससे आपको ये सारे टर्म्स बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे। चलिए, तो एक पार्टनरशिप फर्म थी जिसका नाम था क्या, इडियट्स कंपनी, ठीक। उसमें कौन-कौन पार्टनर थे? उसमें चार लोग पार्टनर थे, रांचो, हमारा रैंचो, राजू, फरहान और प्रिया, ठीक है। प्रिया मतलब कौन थी? करीना कपूर, अगर आपको याद हो तो, ठीक। तो ये हमारे सारे कौन थे? पार्टनर्स थे।
अब चलो स्टोरी कहाँ से स्टार्ट होती है कि जो रैंचो है उसने कैपिटल वो लेकर आया पार्टनरशिप फर्म में, ठीक है, वो पैसा लेकर आया पूंजी की तरह पार्टनरशिप फर्म में। तो उसने बोला पार्टनरशिप फर्म, क्योंकि हम अलग मानते हैं बच्चों, अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से आपको याद होगा, ठीक है, मैंने आपको एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट बताई थी क्या, कि अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से partnership, partnership firm and partners have separate identity, ठीक है, एंड अकाउंटिंग हम करते हैं, accounting is done from firm's point of view, ठीक है। तो हमने अकाउंटिंग दो पॉइंट ऑफ व्यू देखे थे, एक अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू देखा था जिसमें हम ये मान के चलते हैं कि पार्टनरशिप फर्म अलग है और पार्टनर्स की आइडेंटिटी अलग है, ठीक है। लेकिन लीगल पॉइंट ऑफ व्यू जो था उसमें उनकी आइडेंटिटी को सेम माना जाता है, अलग नहीं माना जाता। क्यों? क्योंकि हमारा पार्टनरशिप फर्म की अगर डेट या लाइबिलिटीज मीट नहीं हो पा रही हैं तो पार्टनर्स के प्राइवेट असेट्स को बेच के वो पूरा किया जा सकता है, वो डेट को भरा जा सकता है, ठीक है, क्लियर है। तो लीगल पॉइंट ऑफ व्यू अभी आप भूल जाओ, बस एक दिमाग में रखो कि लीगल पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से दोनों सेपरेट आइडेंटिटी दोनों की नहीं होती है, ठीक। लेकिन अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से partnership firm and partners have separate identity and accounting जो हम करते हैं बच्चों वो फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से करते हैं। जैसे सिमिलरली सोल प्रोप्राइटर में भी सोल प्रोप्राइटर होता है और बिजनेस होता है, और हम सारे फाइनल अकाउंट जो ट्रेडिंग पीएनएल और बैलेंस शीट बनाते थे वो हम किसके पॉइंट ऑफ व्यू से बनाते थे, वो हम बिजनेस के, एंटरप्राइज के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाते थे। तो यहाँ पर भी हम पार्टनरशिप फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाएंगे। क्लियर है इतना? चलो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू। चलो अब कहानी में आगे बढ़ते हुए, अब बस कुछ नहीं, आपको फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है जो भी मैं बताऊंगी, ठीक है। तो रैंचो जो है बच्चों वो कैपिटल लेके आया, ठीक है, उसने फर्म, ये एक अलग इंसान है, मान लो पार्टनरशिप फर्म हमारा एक अलग इंसान है। तो रैंचो कैपिटल लेके आया, पूंजी डाली और पार्टनरशिप फर्म से बोला कि मैं कैपिटल लेके आ रहा हूँ, आप मुझे इसके बदले में क्या दोगे? तो पार्टनरशिप फर्म ने बोला कि ठीक है, तुम कैपिटल लेके आ रहे हो, मैं तुम्हें क्या दूंगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। तो पार्टनरशिप फर्म ने रैंचो को क्या दिया, अग्री किया इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देने के लिए।
तो यहां पर पार्टनरशिप फर्म इंटरेस्ट दे रहा है, ठीक है, एरो दिख रहा है आपको, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दे रहा है, क्लियर है। तो यहां पर हम दो चीजें, एक चीज कर लेते हैं, एक्सपेंस और रेवेन्यू, ठीक है, ठीक है, तो क्लियर है। यहां पर अगर पार्टनरशिप फर्म जो है वो रैंचो को कुछ पैसा देगा तो हमारा ये क्या हो जाएगा, एक्सपेंस हो जाएगा, ठीक है। इसको मैं इसी कलर से लिख देती हूँ ताकि आपको, हाँ ठीक है। तो जब भी फर्म कुछ भी देगी वो एक्सपेंस, और जब फर्म को मिलेगा तो वो उसके लिए क्या हो जाएगी, इनकम। अब चलो आगे बढ़ते हैं। राजू, राजू क्योंकि गरीब घर का था, हम सबको पता है, तो राजू को पैसों की जरूरत पड़ी। राजू ने पार्टनरशिप फर्म के पास जाके बोला कि मुझे कुछ पैसे निकालने हैं तो मैं कुछ ड्राइंग्स कर रहा हूँ, ठीक है। तो पार्टनरशिप फर्म ने बोला कि ठीक है तुम पैसे निकाल लो, लेकिन उसके बदले में मुझे क्या मिलेगा। तो राजू ने बोला उसके बदले में मैं आपको इंटरेस्ट दूंगा, तो ये क्या हो जाएगी, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, ठीक है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स। अब ध्यान से, हम किसकी पॉइंट ऑफ व्यू से सोच रहे हैं, पार्टनरशिप फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अगर interest on drawings partnership firm को मिल रहा है, ठीक है, तो वो उसके लिए क्या हो जाएगा, वो उसके लिए इनकम हो जाएगी या रेवेन्यू भी बोल सकते हो उसको, ठीक है, क्लियर हुआ। नेक्स्ट, अब फरहान जो था बड़ा सिंसियर, आपको पता ही है कितना सिंसियर था फरहान, ठीक, तो वो बहुत मेहनत करता था, है ना। तो फर्म ने खुश होके बोला कि मैं आपको सैलरी, रेम्यूनरेशन या कमीशन आपको मैं फरहान को तुम्हें पे करूंगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, पार्टनरशिप फर्म क्या कर रही है, यहाँ पर पे कर रही है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, एक्सपेंस हो जाएगा। अब फिर कहानी में आगे बढ़ते हैं, फिर पैसों की जरूरत पड़ी, ठीक है, फर्म को पैसों की जरूरत पड़ी, तो फिर फर्म ने सोचा, पार्टनरशिप फर्म ने सोचा कि चलो हम लोन ले लेते हैं। तो उन्होंने, क्योंकि प्रिया डॉक्टर थी, ठीक है, प्रिया वेल सेटल्ड थी, तो उन्होंने क्या किया, प्रिया से पैसे ले लिए, प्रिया से लोन ले लिया, ठीक है। तो प्रिया ने बोला फर्म को कि ठीक है मैं आपको लोन दूंगी, या जो भी आपको एडवांस चाहिए वो आप ले लो, लेकिन उसके बदले में मुझे क्या मिलेगा। तो फर्म ने बोला कि मैं आपको लोन आपने मुझे दिया है तो मैं उस पर आपको इंटरेस्ट ऑन लोन दूंगा, ठीक है, तो यहाँ पर अब फर्म जो है उसको लोन मिल रहा है और उस पर वो क्या भर रही है, फर्म क्या दे रही है, इंटरेस्ट दे रही है। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा फर्म के लिए, एक्सपेंस। आ रहा है समझ में? चलो अब फिर से एक बार जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। ठीक है, इंटर कैपिटल जब रैंचो लेके आया तो उस पर फर्म उसके बदले उसको क्या दे रहा है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, क्योंकि दे रहा है, है ना। मैं यहाँ पे लिख रही हूँ ब्रैकेट में दिया, क्योंकि दिया तो इसीलिए क्या हो गया, वो एक्सपेंस हुआ, इंटरेस्ट उसने भरा। फिर राजू को पैसों की जरूरत पड़ी तो राजू ने फर्म से कुछ पैसे निकाल लिया एज ड्रॉइंग्स। ठीक है, तो लेकिन वो ड्रॉइंग्स निकालने के बदले राजू को उस पर क्या भरना पड़ेगा, इंटरेस्ट भरना पड़ेगा। ठीक है, तो ये फर्म को क्या मिल, मिला, तो इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स फर्म को मिला, और मिला तो मतलब क्या हो जाएगा वो फर्म के लिए इनकम या रेवेन्यू हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट। फिर पार्टनरशिप फर्म ने फरहान को सैलरी रेम्यूनरेशन कमीशन वगैरह दिया क्योंकि वो काफ़ी मेहनत करता था और बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था। ठीक है, तो वो फर्म ने दिया, ये भी दिया, तो ये एक्सपेंस हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर प्रिय उसको फर्म को फिर बाद में पैसों की जरूरत पड़ी तो प्रिया से क्या ले लिया, लोन ले लिया, एडवांस ले लिया। ठीक है, और उसके बदले पार्टनरशिप फर्म ने इसको इंटरेस्ट भरा, इंटरेस्ट ऑन लोन दिया, तो वो भी क्या हो जाएगा, एक्सपेंस हो जाएगा। तो बड़ा क्लियर है। देखो अब आपको बस फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है कि फर्म, पार्टनरशिप फर्म जो भी खर्चे करेगी या देगी, भरेगी, वो एक्सपेंस होगा। पार्टनरशिप फर्म को जो भी इंटरेस्ट मिलेगा या जो भी चीज़ें मिलेंगी वो उसके लिए क्या हो जाएगा, इनकम या रेवेन्यू। ठीक है, क्लियर हो गया इतना। तो ये कहानी सुनते हुए आपने पूरे बेसिक टर्म्स एंड कॉन्सेप्ट समझ लिए। क्या क्या समझ लिया आपने, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल का क्या कॉन्सेप्ट है और वो पार्टनरशिप के लिए क्या होगा, एक्सपेंस। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स का क्या कॉन्सेप्ट है, वो पार्टनरशिप फर्म के लिए क्या हो जाएगा, इनकम या रेवेन्यू। ठीक है, सैलरी रेम्यूनरेशन कमीशन क्या होगा फर्म के लिए, एक्सपेंस। ठीक है, और इंटरेस्ट ऑन लोन, अगर फर्म कोई लोन लेगी उस पर जो इंटरेस्ट भरेगी वो उसके लिए क्या हो जाएगा, एक्सपेंस। क्लियर हो गया इतना? ठीक है, तो इसको नोट कर लो। यहाँ पर आपका ये कॉन्सेप्ट्स हो गए खत्म। इसके बाद हम आगे बचे हुए दूसरे कॉन्सेप्ट्स पे आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक पे आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, ये आपने समझ लिया, सारे बेसिक टर्म्स आपने समझ लिए और उनका इम्प्लीकेशन समझ लिया कि एक्सपेंस होगा या रेवेन्यू होगा। अब हम बढ़ रहे हैं बच्चों, पार्टनरशिप डीड क्या होती है।
तो आप लोगों को पता है हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था जब फीचर्स पढ़ रहे थे, तब हमने पढ़ा था कि अग्रीमेंट जो है वो ओरल भी हो सकता है और रिटन भी हो सकता है। तो ओरल मतलब मैंने मुंह ज़बानी बोल दिया कि चलो अपन पार्टनरशिप में एंटर हो जाते हैं, साथ में मिलके बिजनेस करते हैं, पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं, और आपने स्टार्ट कर दिया तो वो भी वैलिड है। लेकिन जो रिटर्न अग्रीमेंट है, जो प्रॉपर हम डॉक्यूमेंट बनाएंगे, बस उसी डॉक्यूमेंट का नाम क्या है, पार्टनरशिप डीड। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं। Partnership comes into existence by oral और रिटन अग्रीमेंट। तो ये हम देख चुके हैं कि पार्टनरशिप एग्जिस्टेंस में तभी आती है, भले ही ओरल अग्रीमेंट हो या रिटन अग्रीमेंट हो, दोनों ही केस में पार्टनरशिप एग्जिस्टेंस में आ जाती है। लेकिन the written agreement is known as partnership deed और मेमोरेंडम ऑफ पार्टनरशिप। ठीक है, तो ये आपसे पूछ सकते हैं, अगर वो मेमोरेंडम ऑफ पार्टनरशिप बोलें तो उसका मतलब भी यही है कि पार्टनरशिप डीड। ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। जो भी रिटन अग्रीमेंट हमारा होता है, ठीक है, जो मुंह जबानी होता है वो ओरल अग्रीमेंट होता है, और जो रिटन अग्रीमेंट होता है उसको हम बोलते हैं पार्टनरशिप डीड या मेमोरेंडम ऑफ पार्टनरशिप। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है it is a legal document. Legal document है मतलब प्रॉपर स्टैम्प पेपर पे बच्चों पूरा ऐसा डॉक्यूमेंट बनता है। ठीक है, तो it is a legal document signed by all partners. सारे पार्टनर्स जो हैं यहाँ पर साइन करते हैं, एंड it contains, कहाँ है, हाँ, containing various terms and conditions and clauses of partnership. तो बच्चों ये जैसे पूरी पार्टनरशिप डीड है हमारी, ठीक है, ये मैंने ड्राइंग इसलिए बना दी ताकि आप इमेजिन कर पाओ। तो ये पार्टनरशिप डीड है, तो यहाँ पे पूरे टर्म्स एंड कंडीशंस, ठीक है, सब चीजें कैसा क्या रहेगा, हर बात बहुत डिटेल में सब कुछ यहाँ लिखा होता है। और यहाँ पर फिर उसके बाद सारे पार्टनर्स जो हैं उस पे साइन करते हैं, अपने अपने सारे सिग्नेचर्स करते हैं। क्लियर है इतना? ठीक, तो ये इस तरह से पूरी आपकी पार्टनरशिप डीड होती है। अब क्या क्या होता है उसमें देख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल्स। पार्टनरशिप डीड में name of the partners, partners का नाम क्या है, तो राजू, श्याम, बाबू भैया, इनके नाम लिखे रहेंगे जैसे वो पार्टनरशिप में एंटर होते हैं तो। Name and address of the firm, ठीक है, फर्म का क्या नाम है, फर्म का एड्रेस कहाँ है, लोकेशन कहाँ है, किस तरह का नेचर कर ऑफ बिजनेस है, उनका बिजनेस किस तरह का कर रहे हैं ये लोग, कैपिटल कंट्रीब्यूशन, कौन कितना कैपिटल लेकर आ रहा है, कौन कितनी पूंजी लेकर आ रहा है बिजनेस में, ठीक है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, तो कि, किसको कितना रेट से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा, ये सब चीज़ें, ठीक है। फिर इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, अगर कोई पार्टनर ड्राइंग्स करता है तो उसको कितना इंटरेस्ट भरना पड़ेगा फर्म को, ठीक। प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, किस रेशियो में, ठीक है, आपका प्रॉफिट जो है पार्टनर्स के बीच में शेयर होगा। सोच लो कितने डिटेल में, तो मैंने सिर्फ कुछ एग्जाम्पल्स लिखे हैं, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ें होती हैं। और इंटरेस्ट ऑन लोन, हाँ लोन अगर लिया फर्म ने किसी पार्टनर से तो कितना इंटरेस्ट पे करेगा। रेम्यूनरेशन टू पार्टनर्स, पार्टनर्स को कुछ सैलरी देना है, रेम्यूनरेशन देना है, उसका क्या आपका हिसाब किताब रहेगा। राइट्स एंड ड्यूटीज, पार्टनर्स के क्या राइट्स होंगे, क्या ड्यूटीज होंगी, सब इस पार्टनरशिप डीड में पूरा लिखा होता है।
क्लियर है इतना? ठीक है, तो प्रॉपर अग्रीमेंट होता है बच्चों। क्या होता है, ये एक सेफ साइड होता है। क्यों? क्योंकि everything is written. Oral agreement में मैंने जैसा कि पहले भी कहा था, पार्टनर का मुकर जाना या टर्म्स एंड कंडीशंस को लेके इधर उधर होना बहुत ज़्यादा पॉसिबल होता है। आप ओरल अग्रीमेंट पे कभी भी उतना ट्रस्ट, उतना भरोसा नहीं कर सकते। वो वैलिड है, लेकिन इट इज़ प्रेफर्ड कि आप प्रॉपर रिटर्न अग्रीमेंट बनाएं, पार्टनरशिप डीड प्रॉपर बनाएं, ठीक है। उसमें सारे डिटेल में एक एक बात का टर्म्स एंड कंडीशन उसमें लिखा हो। क्लियर है? तो ये पार्टनरशिप डीड का आपने एक बेसिक पूरा समझ लिया। चलिए, तो इसमें बच्चों और भी बहुत चीज़ें हैं आपको बुक में दी हुई हैं, आप एक बार देख लीजिएगा, बहुत सारी चीज़ें उसमें से मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल्स बता दिए, ठीक है। तो पार्टनरशिप डीड में क्या-क्या चीज़ें होती हैं वो पूरा आपको बुक में, आपके, अ, टी एस गरेवाल में आपको पूरा डिटेल में मिल जाएगा, ठीक। तो ये एक बार नोट कर लो प्रॉपरली, फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये पार्टनरशिप डीड का आपने देख लिया। चलिए, तो अब बढ़ रहे हैं हम आगे, एक थोड़ी सी इंपॉर्टेंट चीज और देख रहे हैं, क्या है? Accounting treatment on absence of below provisions in partnership deed. तो पार्टनरशिप डीड में इनमें से सपोज कुछ चीजें हैं जो अगर पार्टनरशिप डीड में मेंशन नहीं की हैं स्पेसिफिकली, है ना, और पार्टनरशिप डीड उसके बारे में साइलेंट है, तो क्या होता है? If partnership deed is silent, provisions of Indian Partnership Act 1932 apply on these things. ये छह कुछ प्रोविजंस हैं, ठीक है। अगर पार्टनरशिप डीड में, अगर इस डीड में आपका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल के बारे में कुछ भी नहीं लिखा है ना, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स के बारे में कुछ नहीं लिखा, इंटरेस्ट ऑन लोन के बारे में नहीं लिखा, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो के बारे में कुछ स्पेसिफिकली नहीं लिखा, ठीक है, तो इन सब कुछ चीजें हैं, ये छह चीजें हैं, इन पे पार्टनरशिप एक्ट 1932 अप्लाई हो जाएगा, ठीक है, और उनके प्रोविजंस अप्लाई हो जाएंगे। क्लियर है? अब वो प्रोविजंस क्या हैं वो हम देखते हैं। पहला, शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट और लॉस, ठीक है। तो अगर आपकी पार्टनरशिप डीड में कुछ स्पेसिफिकली नहीं लिखा कि आप किस रेशियो में कर रहे हो, three is to two is to one, इस रेशियो में आप डिस्ट्रीब्यूट करोगे, है ना, किस तर, किस प्रपोर्शन में आप प्रॉफिट शेयर करोगे, कुछ भी मेंशन नहीं है, तो सारे पार्टनर्स इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, तो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है, ये सारा प्रॉफिट या लॉस जो है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा अगर कुछ भी आपका पार्टनरशिप डीड में इसको स्पेसिफाई नहीं किया है। ठीक है, तो अगर आपको क्वेश्चन में दिया है कि प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो ये होना चाहिए, ठीक है, तो आप क्या मान लोगे कि पार्टनरशिप डीड में ये चीज़ लिखी हुई थी, ठीक है, तो आप उसी रेशियो में बांटोगे। लेकिन अगर आपको क्वेश्चन में कुछ बोला नहीं गया है कि किस रेशियो में आपको प्रॉफिट या लॉस को बांटना है, तो मतलब क्या है, पार्टनरशिप डीड साइलेंट है और आपको पूरे प्रॉफिट या लॉस को बराबर बराबर इक्वली बांट देना है। क्लियर हो गया? चलो, अब अगर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं मेंशन किया कि कितना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देंगे, पार्टनरशिप डीड चुप बैठी है, कुछ भी नहीं बोला पार्टनरशिप डीड ने, तो फिर बच्चों provision of Indian partnership act बोलते हैं कि आपको कुछ भी नहीं देना है, nil, no interest on capital has to be given. अगर पार्टनरशिप डीड ने बोला है तो ही इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देंगे, अदरवाइज कुछ नहीं देंगे। ठीक है, चलिए इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स, तो बच्चों इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स अगर यहाँ पर पार्टनरशिप डीड में कितना इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स पार्टनर, ये फर्म को मिलेगा, ठीक है, वो कुछ स्पेसिफाई नहीं किया हुआ है, तो ये भी क्या हो जाएगा, निल, कोई इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स नहीं मिलेगा। ठीक है, इंटरेस्ट ऑन एडवांस और लोन बाय पार्टनर, तो अगर कोई पार्टनर, ठीक है, लोन दे रहा है या एडवांस दे रहा है, ठीक है, तो उस पर पार्टनरशिप फर्म कितना इंटरेस्ट देगी, तो जनरली पार्टनरशिप डीड में वो चीज़ मेंशन्ड होती है, बट अगर नहीं हुई तो आपका पार्टनरशिप एक्ट बोल रहा है कि सिक्स परसेंट पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट ऑन लोन जो है वो देना पड़ेगा। इंटरेस्ट ऑन लोन का रेट हो जाएगा सिक्स परसेंट पर एनम। ठीक है, फिर आई बात रेम्यूनरेशन टू पार्टनर्स की, तो अगर पार्टनरशिप डीड इस बारे में कुछ भी नहीं स्पेसिफाई कर रही है तो रेम्यूनरेशन टू पार्टनर्स भी कुछ भी नहीं देना है, निल हो जाएगा। ठीक है, क्लियर है। और last but not the least, admission of partner. तो एडमिशन ऑफ पार्टनर का आपको पता है, ठीक है, कि न्यू पार्टनर को हम नहीं एडमिट कर सकते, new partner can not be admitted unless all the partners agree to it.
तो नया पार्टनर तब तक शामिल नहीं हो सकता पार्टनरशिप फर्म में, ठीक है, एडमिशन नहीं हो सकता नए पार्टनर का जब तक सारे पार्टनर्स उस चीज़ को अग्री ना करें, ठीक है। ये तो हम देख चुके हैं पहले भी, ठीक है, राइट ऑफ पार्टनर में देख चुके हैं हम ये ये चीज़ें। तो अब आपको समझ में आ गया, अगर पार्टनरशिप डीड का आपने मीनिंग समझ लिया, क्या होता है पार्टनरशिप डीड, किस तरह से बनती है, क्या क्या चीज़ें होती हैं। फिर हमने देखा कि पार्टनरशिप डीड में अगर कुछ चीज़ें स्पेसिफिकली मेंशन नहीं है, ठीक है, तो उस पर इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 के प्रोविजंस अप्लाई हो जाते हैं, जैसे कि sharing of profit and losses अगर नहीं दिया है पार्टनरशिप डीड में स्पेसिफिकली, तो सारे पार्टनर्स में इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होगा, ठीक है, बराबरी में हर चीज़ बटेगी। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो है कुछ भी नहीं, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कुछ भी नहीं आपको देना है, निल रेट रहेगा। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स का भी निल रेट होगा। इंटरेस्ट ऑन एडवांस या लोन बाय पार्टनर जो होता है वो सिक्स परसेंट पर एनम के इंटरेस्ट रेट से आपको इंटरेस्ट जो है वो देना पड़ेगा, ठीक है, उसका रेट स्पेसिफाइड है six percent per annum. Remuneration to partners nil होगा and admission of partner, new partner तभी एडमिट होगा जब सारे पार्टनर्स अग्री करेंगे। क्लियर हो गया, ठीक है, तो इसको भी नोट कर लो। चलिए, तो बस एक टॉपिक एक कॉन्सेप्ट और समझ लेते हैं छोटू सा, ठीक है। तो अभी बस आपको क्या ध्यान रखना है, ये सारी चीज़ें हमने जो डिस्कस की, बेसिक टर्म्स वगैरह, और क्या चीज़ एक्सपेंस होती है पार्टनरशिप फर्म के लिए, क्या चीज़ इनकम होती है, और पार्टनरशिप डीड डिस्कस किया, और जब पार्टनरशिप डीड में ये चीज़ें मेंशन ना हो तब क्या प्रोविजंस अप्लाई होंगे, ये हमने सीखा। चलिए, तो लास्ट टॉपिक देख लेते हैं आज का, charge against profit and appropriation of profit, ये क्या होता है, ठीक है। तो अभी ये ज़रा भारी भारी टर्म्स देख के घबराओ मत, अभी हम सबसे पहले तो जो इजी चीज़ हमें आती है वो हम देख लेते हैं। तो बच्चों प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, ये तो यार मतलब ऐसा हो चुका है कि हम सपने में भी कोई उठा के बोलेगा पीएनएल अकाउंट बनाओ तो हम बना लेंगे। क्यों? क्योंकि हम इलेवेंथ क्लास से बच्चों में बनाते हुए आ रहे हैं। चलो, तो आप हमेशा क्या करते थे पीएनएल अकाउंट में, पीएनएल अकाउंट क्योंकि नॉमिनल अकाउंट होता था तो जितने भी खर्चे होते थे एक्सपेंस, वो आप यहाँ लिखते थे, debit the expenses and credit income and gain, और यहाँ पे आप इनकम या गेन को लिखते थे। इतना तो याद ही है आपको, ठीक है। फिर हम क्या करते थे, हम ट्रेडिंग अकाउंट बनाते थे, उससे हमें ग्रॉस प्रॉफिट मिलता था और वो ग्रॉस प्रॉफिट हम लेके आ जाते थे कहाँ पर, वो ग्रॉस प्रॉफिट हम यहाँ पर लेके आ जाते थे पीएनएल में, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या लिख लेते थे, बाय ग्रॉस प्रॉफिट, ठीक है, तो हम पूरा डिटेल में देख चुके हैं फाइनल Accounts. अगर आपने बच्चों 11th क्लास में फाइनल Accounts मुझसे नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ 11th क्लास की प्लेलिस्ट में जाके पहले जो फाइनल Accounts का मैंने बेसिक समझाया है कि ट्रेडिंग अकाउंट में सारे डायरेक्ट एक्सपेंसेस आते हैं, फिर निकलता है ग्रॉस प्रॉफिट, फिर ग्रॉस प्रॉफिट को हम लेके जाते हैं पीएनएल अकाउंट में, फिर हम यहाँ पर, अच्छा ग्रॉस प्रॉफिट हुआ तो यहाँ पर, और ग्रॉस लॉस हुआ तो यहाँ पर डेबिट साइड में लिखते हैं। क्यों लिखते हैं? क्योंकि यहाँ पर हमारे सारे एक्सपेंसेस या लॉसेज आएंगे, ठीक है, और यहाँ पर हमारे सारे इनकम या गेन आएगा, ठीक है। चलो, तो अब यहाँ पर आप लिखोगे टू ग्रॉस लॉस, ठीक, और यहाँ पे बाय ग्रॉस प्रॉफिट। इसके बाद जितने भी हमारे इनडायरेक्ट खर्चे होते थे, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस और डायरेक्ट एक्सपेंसेस का डिफरेंस हम देख चुके हैं बच्चों। डायरेक्ट एक्सपेंसेस वो खर्चे हैं जो हमारे डायरेक्टली हमारे बिजनेस के ऑपरेशन से रिलेटेड हैं, ठीक है, और इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस वो होते हैं जो डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है हमारे बिजनेस ऑपरेशन से, ठीक है। तो हमारा यहाँ पर आप क्या लिखते थे, टू इलेक्ट्रिसिटी, टू रेंट, ठीक है, फिर आपका to depreciation, to loss on sale of machinery, ये सब चीज़ें आपकी बहुत सारे to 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 indirect expenses सारे यहाँ आ जाते थे, याद आ रहा है, ठीक है। उसके बाद क्या करते थे आप, अगर आपकी कोई इनकम होती थी तो वो आप यहाँ पे लिख लेते थे, by suppose profit on sale of machinery, by interest received, सारे यहाँ लिखते थे। उसके बाद आप क्या करते थे, डेबिट और क्रेडिट का टोटल लगाते थे, ठीक है। फिर आपका सपोज करो जनरली जो हमारा क्रेडिट साइड जो आता था भारी आता था, बड़ा आता था, income side was greater than the expense side, तो यहाँ पर हमारा क्या आ जाता था, balancing figure to net profit, ठीक है, यहाँ पे नेट प्रॉफिट आ जाता था। ये हमारा क्या हो जाता था, बैलेंसिंग फिगर। और अगर हमारे खर्चे ग्रेटर, खर्चे वाला साइड ग्रेटर होता था इनकम वाले साइड से, तो हमारा क्या आ जाता था यहाँ पे, बाय नेट लॉस, ठीक है, ये भी हमारा बैलेंसिंग फिगर होता है। आया समझ में? तो ये तो पीएनएल अकाउंट बेसिकली बच्चों मैंने आपको रिवाइज करवा दिया एक तरीके से, ठीक है। अब क्या होता है देखो, अब आ जाते हैं हम पीएनएल अकाउंट तक तो आपको समझ में आ गया, लेकिन पार्टनरशिप में ये यहाँ तक हम सोल प्रोपराइटर में बनाते थे, उसके बाद फिर हम क्या बना लेते थे, बैलेंस शीट बना लेते थे। लेकिन क्योंकि ये पार्टनरशिप है, ठीक है, तो यहाँ पे हम बनाते हैं पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट। मतलब इस तरह से समझो कि जो नेट प्रॉफिट बचा, ठीक है, नेट प्रॉफिट जो बचा उसको किस तरह से हम बांटेंगे, पार्टनर्स में, ठीक है। कैसे कैसे उसमें से प्रॉफिट में से, ऐसा मानो कि प्रॉफिट जो है वो केक है, ठीक है। तो कौन सा पीस, कितना पीस किस पार्टनर को जाने वाला है, है ना, कितना पीस हमारा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स पे जाने वाला है, कितना पीस हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे डालने वाले हैं। तो बेसिकली हम वो केक का क्या कर रहे हैं, अप्रोप्रिएशन कर रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूशन कर रहे हैं। तो बस ऐसा समझो कि यहाँ पे पीएनएल में हम जब पूरा नेट प्रॉफिट निकाल लेते हैं, उसके बाद हम बनाते हैं पार्टनरशिप में पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट। तो जो भी हमारा नेट प्रॉफिट आता है, ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं क्या, बाय नेट प्रॉफिट। यहाँ से हम बाय नेट प्रॉफिट ले आएंगे, ठीक है। तो ये नेट प्रॉफिट उठा के हम ले आएंगे यहाँ पे, यहाँ पर हम बाय नेट प्रॉफिट लिख लेंगे, ठीक है। यहाँ पे भी सेम बच्चों, इसका भी वही डेबिट और क्रेडिट, वही एक्सपेंसेस या खर्चे डेबिट साइड पे आएंगे, ठीक है। होता है वो पीएनएल टाइप का ही होता है अकाउंट, ठीक है, लेकिन बस इसमें क्या होता है कि हमारा जो पार्टनर से रिलेटेड हमारी जो खर्चे होते हैं और इनकम होती है वो सब हम यहाँ पर लेते हैं। तो चलो देख लेते हैं हम ज़रा क्या क्या खर्चे होते हैं हमारे। ये देखा था आपने, पार्टनर्स से रिलेटेड हमारा रैंचो, राजू, फरहान और प्रिया, ये हमारे पार्टनर्स से। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, रैंचो ने कैपिटल जो दिया, ठीक है, उस पर फर्म जो है वो इंटरेस्ट भर रही है, इंटरेस्ट दे रही है रैंचो को, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल क्या हो जाएगा फर्म के लिए, खर्चा, तो कहाँ आ जाएगा, एक्सपेंस साइड पे। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ठीक है। तो यहाँ पर भी हमारे सारे एक्सपेंस, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ एक्सपेंसेस, लॉसेस, खर्चा, ठीक है। और यहाँ पर आ जाएगा हमारा इनकम, ठीक है। सेम बिल्कुल बच्चों उसकी तरह ही है, प्रॉफिट एंड लॉस की तरह। तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल यहाँ आ जाएगा। चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट और कौन सा खर्चा है हमारा, अच्छा ड्राइंग्स। तो ड्राइंग्स राजू ने की और उसने हमें उसके बदले क्या दिया, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स दिया, तो हमें मिला। तो यहाँ पर हम ऐसा लिख, लिख लेते हैं, देखो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल जो था ये फर्म ने दिया, ठीक है, और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स फर्म को मिला, तो वो उसकी क्या हो जाएगी, इनकम। आ रहा है समझ में? सिमिलरली आगे बढ़ते हैं। फिर क्या था, फिर सैलरी, रेम्यूनरेशन या कमीशन फरहान को दिया क्योंकि वो बहुत अच्छा काम कर रहा था, ठीक है, तो ये भी दिया तो खर्चा हो जाएगा, तो यहाँ पर लिख लो टू सैलरी, रेम्यूनरेशन और कमीशन, जो भी होगा वो सब यहीं आएगा, दिया, ठीक है। नेक्स्ट फिर क्या है, फिर है बच्चों प्रिया ने लोन हमें दिया था, उस पे हम, उस पे जो फर्म है वो क्या दे रही है, वो इंटरेस्ट दे रही है प्रिया को, ठीक है, तो ये भी खर्चा है, एक्सपेंस है, तो ये भी हमारा कहाँ आ जाएगा, एक्सपेंस साइड पे आ जाएगा। टू इंटरेस्ट ऑन लोन, ठीक है, ये भी हमने दिया। क्लियर हो गया, ठीक है। अब एक छोटी सी चीज और हो सकती है, क्या हो सकती है, देखो ये डायग्राम देखो, तो ये चार तो आपने देखे ही, ठीक है, तो ये चार पार्टनर्स के साथ चार ट्रांजैक्शंस आपने देखे फर्म के। एक चीज और हो सकती है, क्या हो सकती है, अगर फर्म चाहे, ठीक है, अगर फर्म चाहे तो वो एक चीज और कर सकती है, क्या, वो एक अलग से गुल्लक बना सकती है, ठीक है, जैसा हम बच्चों गुल्लक बनाते थे रिजर्व का, फंड्स का, उस तरह से वो गुल्लक बना के रख सकती है कि उसको जो भी प्रॉफिट्स हो रहे हैं वो इस पिगी बैंक में, वो गुल्लक में वो पैसे डालेगी, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, रिजर्व। कई बार क्या होता है बच्चों, बिजनेस अलग-अलग टाइप के रिजर्व्स बना के रखते हैं कि कंटिजेंसी या इमरजेंसी में उन फंड्स को यूज़ किया जा सके। तो कई बार जब प्रॉफिट होता है, ठीक है, तो प्रॉफिट को वो रिजर्व में ट्रांसफ़र कर देते हैं, जिस इससे पहले कि वो पार्टनर्स को डिस्ट्रीब्यूट करें, आ रहा है समझ में, या कैपिटल में ऐड करें। तो यहाँ पर ट्रांसफ़र टू रिजर्व, ये अपने आप डायग्राम में अपडेट कर लेना, ठीक है। हाँ, तो या तो रिजर्व में ट्रांसफ़र कर सकता है, ये चार पार्टनर वाला देख लिया, प्लस या तो रिजर्व में वो भेज सकता है पार्टनरशिप फर्म। तो ये भी क्या हो रहा है, ये भी दिया, ये भी फर्म ने जो है दिया, ठीक है, उसको मिला तो है नहीं, तो दिया तो कहाँ आएगा, खर्चे साइड पे आएगा। तो यहाँ पर लिख देते हैं टू ट्रांसफर टू रिजर्व, तो ये भी दिया। आ रहा है समझ में? क्लियर, क्लियर हो गया इतना? ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा आपका, अब यहाँ पर जब आप कैलकुलेशंस करोगे तो क्या हो जाएगा हमारा, ये आ जाएगा हमारा टू प्रॉफिट। ठीक है, इस प्रॉफिट को हम क्या बोलते हैं वो अभी हम बस सीखेंगे जस्ट इसके बाद। ठीक है, तो अगर हमारे यहाँ पर क्रेडिट साइड ग्रेटर हो जाता है डेबिट साइड से तो हमारा क्या आ जाएगा, प्रॉफिट। ठीक है, क्लियर हो गया। और अगर हमारे खर्चे ज़्यादा हो जाते हैं तो यहाँ पर बाय लॉस, ये कभी भी नहीं आएगा। कभी भी बच्चों हम पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट में लॉस नहीं दिखाते। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख रही हूँ नेवर शो लॉस, तो कभी भी लॉस नहीं दिखाते, इसका एक अलग ट्रीटमेंट होता है और वो हम आने वाले अगले कॉन्सेप्ट्स में डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, इतना क्लियर हो गया। ठीक है, इतना नोट कर लो पहले, फिर हम आगे बढ़ रहे हैं इसी में आपको दो तीन चीज़ें मुझे और समझानी है। चलिए, तो ये नोट कर लिया आप लोगों ने। अब छोटा सा ट्विस्ट है, क्या ट्विस्ट है? वो ट्विस्ट ये है बच्चों कि जो इंटरेस्ट ऑन लोन मैंने यहाँ पे लिखा है वो कभी भी अप्रोप्रिएशन में नहीं आता है। ठीक है, इसको मैंने इसलिए लिखा है ताकि हम फ्लो फ्लो में लिखें और उसके बाद फिर हम काटेंगे तो आपको हमेशा याद रहेगा। इंटरेस्ट ऑन लोन कभी भी यहाँ पे नहीं आएगा, कभी भी यहाँ पे नहीं आएगा। इंटरेस्ट ऑन लोन हम, हमेशा हमारा कहाँ आएगा, ऊपर आएगा पीएनएल अकाउंट में। ठीक है, इसको मैं कैसे याद करना है वो भी मैं आपको बता दूंगी। तो टू इंटरेस्ट ऑन लोन, ठीक है, मैनेजर्स कमीशन और अगर हमने कोई पार्टनर को रेंट पे किया है तो, ठीक है, rent paid to any partner, ये सारी चीज़ें जो हैं, ये तीनों चीज़ें हमारी पीएनएल अकाउंट में आएंगी, पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट में नहीं आएंगी। ठीक है, इसको मैं लिख रही हूँ, हाईलाइट कर रही हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना।
ठीक है, अब आप लोग बोलोगे लेकिन मैम ऐसा क्यों हो रहा है कि हम ये सारी चीज़ें यहाँ नहीं ले रहे। देखो बच्चों, एक चीज़, एक लॉजिक से इस चीज़ को याद कर लो कि जो भी ऐसे लेना देना, जो भी लेना लेन देन हो रहा है फर्म और पार्टनर्स के बीच में, ठीक है, अगर वो लेन देन सिर्फ फर्म और पार्टनर्स के बीच ही हो सकता था, ठीक है, उनके रिलेशन में ही वो लेन देन हो सकता था, तो वो उस टाइप के नेचर का जो लेन देन है वो आएगा हमारा कहाँ, पीएनएल अप्रोप्रिएशन में। ठीक है, लेकिन कोई ऐसा लेन देन है जो किसी और पर्सन के साथ भी हो सकता था तो वो हमारा आ जाएगा पीएनएल अकाउंट में। कैसे, कैसे याद रखोगे? देखो कैपिटल, तो कैपिटल हमेशा पार्टनर ही लाता है, ठीक है, और कोई थर्ड पर्सन तो ला नहीं सकता, तो उसको जो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हम सिर्फ पार्टनर को ही दे सकते हैं, इसलिए ये आता है पीएनएल अप्रोप्रिएशन में। सेम ड्राइंग्स जो है वो कौन कर सकता है, वो सिर्फ पार्टनर ही कर सकता है, तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स कौन देगा, पार्टनर ही देगा, कोई और थर्ड पर्सन तो दे नहीं सकता। ठीक है, सैलरी रेम्यूनरेशन या कमीशन टू पार्टनर, ये सिर्फ पार्टनर को, को ही दिया जा सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर भी कोई थर्ड पर्सन नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि पार्टनर जो काम कर रहा है उसके लिए हम उसको रेम्यूनरेशन या कमीशन या सैलरी दे रहे हैं। क्लियर? अब ध्यान से, लोन या एडवांस जो हम पार्टनर से ले रहे हैं या जो हम प्रिया से ले रहे हैं, वो हम किसी और से भी लो, अगर प्रिया नहीं देती तो हम किसी और से भी ले सकते थे। ठीक है, तो लोन या एडवांस आप किसी और से भी ले सकते थे, थर्ड पर्सन से भी ले सकते थे, तो इसीलिए उस पर जो इंटरेस्ट ऑन लोन दे रहे हो, ये मैं आपको एक तरीका बता रही हूँ याद करने का, ठीक है, इसलिए जो इंटरेस्ट ऑन लोन दिया है बच्चों, वो हम कहाँ दिखा रहे हैं, उसको हम दिखा रहे हैं पीएनएल अकाउंट में। ठीक है, सिमिलरली मैनेजर को कमीशन दिया, तो मैनेजर को जो कमीशन दे रहे हैं वो किसी थर्ड पर्सन के लिए कमीशन दे रहे हैं। ठीक है, अगर भले ही पार्टनर अगर मैनेजर की पोस्ट पर सपोज करो बैठा हुआ है, ठीक है, तो अगर वो नहीं होता तो किसी और को मैनेजर बिठा देते हैं हम, तो मैनेजर्स कमीशन आप यहाँ पे याद कर लो, पीएनएल अकाउंट में आएगा। Rent paid to any partner, तो अगर पार्टनर ने हमें कोई प्रॉपर्टी रेंट पे दी हुई है, वो नहीं देता तो कोई और हमें प्रॉपर्टी दे देता, ठीक है, तो उसको हम रेंट पे कर देते। तो ये, ये तीनों ऐसी चीज़ें हैं जो किसी और थर्ड पर्सन भी हमारे साथ वो लेना देना कर सकता था, लेकिन ड्राइंग्स, कैपिटल है ना, रेम्यूनरेशन और कमीशन टू पार्टनर्स, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ स्पेसिफिकली, ये सारी चीज़ें सिर्फ पार्टनर्स के साथ ही हो सकती थी। क्लियर है? तो interest on drawings, interest on capital, salary, remuneration, commission to partner, ये स्पेसिफिकली पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट में आएगा। ये मैं ऐसा कुछ कॉन्सेप्ट आपको बुक में दिया नहीं गया, ये मैं आपको एक तरीका बता रही हूँ याद करने का कि कैसे आपको याद करना है कि पीएनएल अकाउंट में आपका इंटरेस्ट ऑन लोन क्यों आएगा, manager commission, rent paid to any partner, ये सब चीज़ें क्यों आएंगी। भले ही पार्टनर से अभी पार्टनर के साथ लेन देन हो रहा है इनमें, लेकिन ये इसीलिए यहाँ पे आएंगी क्योंकि ये किसी थर्ड पर्सन के साथ भी कर सकते थे, लेकिन interest on capital, interest on drawings, ये सब चीज़ें पार्टनर के साथ ही हो सकती हैं और कोई थर्ड पर्सन के साथ नहीं हो सकती, इसलिए इसको हम पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट में लिख रहे हैं। बस ऐसे याद कर लो, ठीक है। इतना आया समझ में? चलो अब बस छोटी सी चीज़, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट वो रह गया है, वो ये है बच्चों कि जो हमारे खर्चे, ठीक है, जो भी हमारे खर्चे पीएनएल अकाउंट में आते हैं, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं? चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट। इसको मैं ऐसे लिख देती हूँ तो आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। इसको हम बोलते हैं चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट, ठीक है। और चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट का मतलब क्या होता है? चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट का मतलब ये होता है कि भले ही प्रॉफिट ना हुआ हो, लॉस हो रहा हो, तब भी ये खर्चे, तब भी आपको ये खर्चे पे करने पड़ेंगे, फर्म को पे करने पड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं firm has to pay even these expenses even in case of loss, ठीक है। तो firm has to pay these expenses even in case of loss. तो भले ही लॉस हो रहा हो लेकिन ये खर्चे तो आपको पे करने ही पड़ेंगे, कुछ भी हो जाए। क्लियर है? तो इसको हम क्या बोलते हैं? चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट, जो पीएनएल में आपके खर्चे आते हैं। अब जो यहां पर आपके आएंगे उसको हम क्या बोल देंगे? इसको हम बोल देंगे अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट, ठीक है। कि अब नेट प्रॉफिट हो चुका है, उसको किस तरह से हम बांट रहे हैं अलग-अलग चीजों में, अप्रोप्रिएशन कर रहे हैं उस प्रॉफिट का, तो इसको हम बोल देंगे अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट। क्लियर हो गया इतना? ठीक है। तो ये चीज और नोट कर लो एक बार।
बहुत ध्यान से नोट करना बच्चों इसको। चलिए बच्चों, तो हम लोगों ने चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट और अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट देख लिया, ठीक है। एक बार अब हम लोग क्या कर लेते हैं बच्चों, एक बार बस आज हमने जो पढ़े कॉन्सेप्ट्स उसको रिवाइज कर लेते हैं। हमने सबसे पहले क्या पढ़ा, बेसिक टर्म्स एंड कॉन्सेप्ट्स। तो उसमें हमने देखा रैंचो, राजू, फरहान और प्रिया, ये सब पार्टनरशिप फर्म खोलते हैं, इडियट्स कंपनी, और यहाँ पर अलग अलग चीज़ें होती हैं पार्टनर से रिलेटेड। वहाँ हमने देखा interest on capital, interest on drawings, salary remuneration commission और इंटरेस्ट ऑन लोन का कॉन्सेप्ट। क्या चीज़ एक्सपेंस है, तो अगर फर्म जो भी चीज़ दे रही है, जिस जो भी चीज़ें फर्म ने दिया वो हो गया एक्सपेंस, और जो भी चीज़ फर्म को मिला वो हो जाएगा उसके लिए क्या, इनकम, ठीक है। और यहाँ पर पार्टनरशिप फर्म चाहे तो कुछ अमाउंट ऑफ प्रॉफिट जो है वो अपने रिजर्व में बचा के रख सकती है, अपने गुल्लक में सेव करके रख सकती है, ताकि उसको फ्यूचर में कभी अर्जेंसी हो तो वो उसको यूज़ कर सके। क्लियर है? तो ये हमने सारी चीज़ें देखी किस किस तरह से फर्म को चीज़ें मिलेंगी और फर्म देगी। क्लियर हो गया। और क्योंकि हम अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो क्या देखते हैं, उससे क्या देखते हैं कि पार्टनरशिप फर्म और हमारे पार्टनर्स सेपरेट आइडेंटिटी होता है अकाउंटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसलिए अकाउंटिंग जो हम करते हैं वो हम फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से करते हैं। तो इसलिए फर्म ने जो दिया वो उसका एक्सपेंस, फर्म को जो मिला वो उसका इनकम या रेवेन्यू। ठीक, चलिए ये देखा। फिर हमने देखा कि पार्टनरशिप डीड क्या होता है, ठीक है, अग्रीमेंट होता है प्रॉपर, जिसमें सारे टर्म्स एंड कंडीशन और क्लॉजेज लिखे होते हैं, ठीक है, जो रिटर्न अग्रीमेंट होता है। क्लियर है। फिर हमने देखा कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो पार्टनरशिप अग्रीमेंट में अग्रीमेंट करते टाइम पार्टनर्स आपस में डिस्कस नहीं करते या स्पेसिफाइड अगर नहीं होती हैं तो हम provision of Indian partnership act 1932 apply कर देते हैं, जो बोलता है कि अगर कुछ भी नहीं लिखा तो प्रॉफिट्स इक्वली शेयर करेंगे, अगर कुछ भी नहीं लिखा है तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं देंगे, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स नहीं देंगे, रेम्यूनरेशन टू पार्टनर्स भी नहीं देंगे। लेकिन इंटरेस्ट ऑन एडवांस या लोन अगर पार्टनर ने दिया है तो उस पर सिक्स परसेंट पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट देंगे, ठीक है। और एडमिशन ऑफ पार्टनर को लेके लिख दिया गया है कि अगर कोई भी नया एडमिशन होगा पार्टनर का वो तभी होगा जब सारे पार्टनर्स उसके लिए कंसेंट देंगे। तो ये आपने देख लिया। चलिए नेक्स्ट, फिर हमने समझा चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट क्या होता है और अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट क्या होता है। तो पीएनएल अकाउंट हमें आता था बनाना अच्छे से, ठीक है। उसमें बस हमने तीन ये चीज़ें सीखी कि इंटरेस्ट ऑन लोन अगर पार्टनर को दे रहे हैं, भले ही मैनेजर कमीशन जो भी हो, इंटरेस्ट ऑन लोन चाहे पार्टनर को दिया हो या किसी को भी दिया हो, इंटरेस्ट ऑन लोन अगर है तो वो आएगा कहाँ पे, पीएनएल में आएगा। मैनेजर कमीशन कहाँ आएगा, पीएनएल में आएगा। Rent paid to any partner ये भी पीएनएल में आएगा, तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। भले ही ये तीनों चीज़ें पार्टनर से रिलेटेड हो, लेकिन ये हमारी आएंगे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। और यहाँ पर जो जितने भी पीएनएल अकाउंट में खर्चे होते हैं उनको हम बोलते हैं चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट, ठीक है। मतलब भले ही प्रॉफिट हुआ हो या ना हुआ हो, ये खर्चे तो फर्म को पे करने ही पड़ेंगे, ठीक है। फिर आते हैं हम अप्रोप्रिएशन अकाउंट पे, तो यहाँ से हम उठाते हैं नेट प्रॉफिट बच्चों, और नेट प्रॉफिट उठाते हैं यहाँ पे रखते हैं, और फिर जितने भी खर्चे हुए जो पार्टनर्स के साथ ही हो सकते थे, ठीक है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो गया, salary remuneration commission to partner हो गया, ठीक है, फिर रिजर्व में ट्रांसफर हो गया, वो सब कुछ, और यहाँ पर अगर इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स मिला तो ये सारी चीज़ें, इन सबको कैलकुलेट करके हम निकालते हैं क्या, प्रॉफिट। ठीक है, तो ये क्या, इसको हम क्या बोलते हैं, अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट। क्लियर है? तो जो चीज़ें भी जब नेट प्रॉफिट आने के बाद जो हमारे पार्टनर से स्पेसिफिकली रिलेटेड जो चीज़ें हो जाती हैं, खर्चे जो सिर्फ पार्टनर्स के साथ ही हो सकते थे या जो इनकम हमें पार्टनर से ही हो सकती थी, जैसे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, बस इनको याद कर लो कि क्या क्या चीज़ें हैं। इनका अप्रोप्रिएशन हम किस में दिखाते हैं, पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट में। उसके बाद आ जाता है हमारा प्रॉफिट, हमारा बैलेंसिंग फिगर, ठीक है, ठीक है। उसके बाद आगे क्या होता है, आगे की क्या कहानी होती है, वो हम अगले वीडियोस में कंटिन्यू करेंगे। लेकिन बस एक इंपॉर्टेंट बात ये याद रखना कि अगर पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट में लॉस आया तो हम कभी भी लॉस को नहीं दिखाते, उसका एक अलग तरह से ट्रीटमेंट होता है, वो आप आने वाले अगले वीडियोस में उसकी कहानी समझोगे। और आज के लेक्चर में हम कर रहे हैं class 12 accounts का चैप्टर नंबर 2, जिसका नाम है Accounting for Partnership फंडामेंटल्स। तो हम लोगों ने बच्चों प्रीवियस वीडियो में कुछ कॉन्सेप्ट समझे थे, ठीक है। आज भी हम कुछ कॉन्सेप्ट, हमारा पार्ट 3 है वीडियो का, तो अभी भी हम कुछ और आगे के जो बचे हुए कॉन्सेप्ट्स हैं वो भी देखेंगे, ठीक है। तो आज मैं आपको सबसे पहले कुछ टर्म्स हैं जिनमें जनरली बच्चे कंफ्यूज होते हैं, ठीक है। कौन सी टर्म्स हैं? नेट प्रॉफिट, ठीक है, नेट प्रॉफिट वर्सेस हमारा होता है डिविजिबल या डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट, ठीक है। तो जनरली बच्चों क्या होता है कि मैम इन, इसमें क्या डिफरेंस है, इसके बीच में क्या डिफरेंस है, ये बहुत पूछते हैं। तो आज मैं आपका ये डाउट क्लियर कर दूंगी। देखो, आपको याद है हमने पिछले वाले कॉन्सेप्ट में ऐसा कुछ पढ़ा था, याद आ रहा है? हमने पढ़ा था चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट क्या होता है, तो जो पीएनएल में खर्चे आते हैं। हमने पढ़ा था अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट क्या होता है, तो पीएनएल अप्रोप्रिएशन में जो आपका एडजस्टमेंट्स होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, अप्रोप्रिएशन ऑफ प्रॉफिट। क्लियर है? तो ये सब हमने पढ़ा था प्रीवियस लेक्चर में। अब ध्यान से, बस यहीं से आपको समझ में आ जाएगा कि आपका नेट प्रॉफिट क्या होता है। नेट प्रॉफिट तो ये हम सबको पता है, जो पीएनएल के एंड पे आता है वो क्या है हमारा नेट प्रॉफिट, ठीक है। और जो पीएनएल अप्रोप्रिएशन, ठीक है, नेट प्रॉफिट को हम यहां से उठा के यहां पर लाते हैं, ठीक है, और उसके बाद सारे एडजस्टमेंट्स जो स्पेसिफिक एडजस्टमेंट्स हैं जो पार्टनर्स से रिलेटेड होते हैं वो करने के बाद हमारा प्रॉफिट बचता है, ठीक है, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं बच्चों क्या, डिस्ट्रीब्यूटेबल या डिविजिबल प्रॉफिट। ऐसा क्यों बोलते हैं, ऐसा मान के चलो कि अब ये प्रॉफिट मतलब सबको केक बांट देने के बाद सब कुछ, अब जो पार्ट बचा है ये हमारा प्रॉफिट जो है यह पार्टनर्स में बंटने के लिए रेडी है, ठीक है, इसलिए उसको डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट या डिविजिबल प्रॉफिट बोल सकते हो। सारे खर्चे, सारी चीजें एडजस्टमेंट्स होने के बाद हमारा बचता है डिविजिबल और डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट, जो आएगा आपका पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट के एंड में। आया समझ में? चलो तो यहां पर लिख लो आपको ताकि कंफ्यूजन ना हो। नेट प्रॉफिट को क्या लिख लोगे आप, ये आता है हमारा PN profit and loss account के एंड में, ठीक है, इसको मैं एंड ऑफ पीएनएल अकाउंट लिख देती हूँ तो ज्यादा बेटर रहेगा। एंड ऑफ पीएनएल अकाउंट में हमारा आता है नेट प्रॉफिट, ठीक है, एंड डिस्ट्रीब्यूटेबल या डिविजिबल प्रॉफिट कहाँ आता है हमारा, end of PNL appropriation account. आया समझ में? तो अब तो कोई कंफ्यूजन नहीं है। अगर मैं आपसे पूछूंगी नेट प्रॉफिट तो तुरंत आपके दिमाग की बत्ती क्या जलनी चाहिए कि पीएनएल के एंड में नेट प्रॉफिट आता है, ठीक है। और जब मैं बोलूं आपको कि डिविजिबल या डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट दिया है तो तुरंत आपके दिमाग में क्या आना चाहिए, पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट, ठीक है। तो नेट प्रॉफिट या तो यहाँ होगा पीएनएल के एंड में या पीएनएल अप्रोप्रिएशन के शुरुआत में होगा, ठीक है, क्योंकि यही फिगर हम यहाँ पे उठा के लाते हैं, फिर सारे एडजस्टमेंट्स करते हैं, ठीक है। तो नेट प्रॉफिट का क्लियर है कहाँ कहाँ आता है, और डिविजिबल या डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट कहाँ आता है, यहाँ पर आता है। तो अगर आपको क्वेश्चन में सपोज दे दिया गया है नेट प्रॉफिट, ठीक है, आपको नेट प्रॉफिट दे दिया गया और बोला कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दे दिया, इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स दे दिया, सैलरी रेम्यूनरेशन दे दिया और बोला डिविजिबल प्रॉफिट निकालो, तो निकाल सकते हो, ठीक है। सारी चीजें प्लस माइनस करके फिर हम क्या कर लेंगे, डिविजिबल प्रॉफिट या डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट निकाल लेंगे। क्लियर हुआ? चलो आगे बढ़ते हैं। एक और मैं आपसे टर्म डिस्कस करूंगी जिसमें जनरली कंफ्यूजन होता है। क्या होता है? Drawings versus withdrawal of capital, ठीक है। तो कैपिटल में से ड्रॉइंग्स में भी हम पैसा निकालते हैं कैपिटल में से, ठीक है, माइनस करते हैं हम ड्रॉइंग्स। और विड्रॉल ऑफ कैपिटल भी क्या, कैपिटल को विड्रॉ करना। तो जनरली क्या होता है, आप लोग सब कंफ्यूज होते हो कि इसमें क्या डिफरेंस है। तो बड़ा सिंपल डिफरेंस है बच्चों। क्या सबसे पहला डिफरेंस क्या है कि ये होता है हमारा टेम्पररी नेचर, और ये होता है हमारा परमानेंट नेचर। इसका मतलब क्या है? ड्राइंग्स ऐसा होता है बच्चों कि ठीक है, मैंने कुछ समय के लिए उसमें से थोड़ा पैसा निकाल लिया, मुझे ज़रूरत थी, और जब मेरे पास पैसा आ जाएगा तो मैं वापस लौटा दूंगी, वो टेम्प्ररी था, ठीक है, मैंने हमेशा के लिए पैसा नहीं निकाला। लेकिन विथड्रॉल ऑफ कैपिटल का मतलब क्या होता है कि मैंने हमेशा के लिए परमानेंटली अपनी जो पूंजी है जो मैंने जमा की थी एज कैपिटल, उसमें से एक पार्ट विड्रॉ कर लिया है। आया समझ में? तो जब मैं बोलूँ ड्राइंग्स तो आपको दिमाग में आना चाहिए क्या टेम्पररी नेचर का है। विड्रॉल ऑफ कैपिटल मतलब हमेशा हमेशा के लिए हमने कैपिटल में से कुछ पार्ट विड्रॉ कर लिया है, ठीक है, कुछ पूंजी में से कुछ पार्ट विड्रॉ कर लिया है। अब बड़ा सिंपल सा कॉमन सेंस वाला बात है बच्चों जो मैं अब आपको बताने वाली हूँ, क्या कि जब भी ड्राइंग्स की बात होगी, ठीक है, तो इसका इफेक्ट जो है वो कहाँ पे आएगा, वो होगा हमारा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स पे, ठीक है। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स का कैलकुलेशन का आधार हमारा ड्राइंग्स होगा। क्लियर है इतना? और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल से कोई फर्क नहीं पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। विथड्रॉल ऑफ कैपिटल बच्चों, विथड्रॉल ऑफ कैपिटल तो मतलब एक तरीके से हम पूंजी निकाल रहे हैं, तो यहाँ पे कैपिटल की बात आ रही है बच्चों, तो हमारा इसका जो इफेक्ट है विथड्रॉल ऑफ कैपिटल का, हमारा पड़ेगा effect calculation of interest of capital पे पड़ेगा, ठीक है, और इंटरेस्ट ऑफ ड्राइंग्स पे नहीं पड़ेगा। तो सीधी सी बात है, जब ड्राइंग्स होगा तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स पे इफेक्ट पड़ेगा, जब विड्रॉल ऑफ कैपिटल होगा तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे पड़ेगा। चलिए, तो ये हमारा बस ये जो कुछ कंफ्यूजन वाला टर्म्स थे बच्चों, ये मैंने आपको बता दिया। तो अब आपसे कोई भी पूछे कि नेट प्रॉफिट या डिस्ट्रीब्यूटेबल डिविजिबल प्रॉफिट में क्या डिफरेंस है, आप बता सकते हो। अब अगर आपसे कोई पूछे कि ड्राइंग्स और विड्रॉल ऑफ कैपिटल में क्या डिफरेंस है, तो वो भी आप बता सकते हो, ठीक है। तो इसको नोट कर लो और फिर हम आगे बढ़ेंगे। चलिए, तो अब बच्चों आपने ये जो कंफ्यूजन, कंफ्यूजन वाले टर्म्स थे वो क्लियर हो गए अब आपको। अब इसी चीज़ को, ये हमारे एक तरीके से लेजर अकाउंट्स बने हुए हैं, पीएनएल अकाउंट बना है, पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट बना है, लेकिन आपको क्वेश्चंस में जर्नल एंट्री करने के लिए भी पूछ सकते हैं, ठीक है। इन्हीं सब चीज़ों का बोल सकते हैं कि जर्नल एंट्री पास करो, तो आपको जर्नल एंट्री भी पता होनी चाहिए। तो चलो एक बार हम अब इन सब की जर्नल एंट्रीज भी डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले एक काम करते हैं, पीएनएल अकाउंट को उठाते हैं, ठीक है, और पीएनएल अकाउंट को उठा के उसमें ये जो सारी चीज़ें हमने लिखी थी ना, interest on loan, managers commission, जो भी चीज़ें हमारी चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट थी, ये कुछ तीन स्पेशल चीज़ें हमने लिखी थी, इनकी एंट्रीज पहले देख लेते हैं, ठीक है।
तो सबसे पहली एंट्री क्या होगी? चलो तो ये जर्नल एंट्रीज देख रहे हैं बच्चों पीएनएल अकाउंट में सबसे पहले इंटरेस्ट ऑन लोन की, ठीक है। तो इंटरेस्ट ऑन लोन की सबसे पहली एंट्री होगी, क्योंकि हमारा इंटरेस्ट ऑन लोन हम फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचते हैं, ठीक है, हमें अकाउंटिंग पर्पज से फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से ही सोचना है। तो फर्म के लिए इंटरेस्ट ऑन लोन, ध्यान से, प्रिया से जो लोन लिया था उस पर फर्म को क्या देना पड़ रहा है? इंटरेस्ट। तो इंटरेस्ट क्या है? खर्चा। तो एक्सपेंसेस को हम क्या करते हैं? डेबिट। तो interest on loan, interest on loan account debit to loan account, ठीक है। टू लोन अकाउंट क्यों किया? क्योंकि सपोज हमने दस हजार का लोन लिया, ठीक है, अब जब हम इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे तो अब हमारे लोन में वो इंटरेस्ट का अमाउंट भी ऐड हो जाएगा, हमें वो भी देना पड़ेगा, है ना। जैसे सपोज मैंने प्रिया से दस हज़ार रुपये लिया, ठीक है, उसके बदले मुझे इंटरेस्ट भी देना है, तो मुझे प्रिया को सपोज एक हज़ार रुपये का इंटरेस्ट देना है, ठीक है, तो मैं टोटल कितना उसको दूंगी अब? दस हज़ार तो दूंगी ही, प्लस वन थाउजेंड का इंटरेस्ट भी दूंगी, तो ठीक है, उतने से वन थाउजेंड को मेरा टोटल लोन कितना हो जाएगा? दस हज़ार प्लस वन थाउजेंड, इलेवन थाउजेंड। तो ये बेसिकली ये लॉजिक है इस एंट्री का। तो इंटरेस्ट ऑन लोन खर्चा है तो डेबिट किया, और उतने से हमारे लोन को हम बढ़ा रहे हैं, ठीक है, हमारे लोन का अमाउंट बढ़ रहा है, हमारी लाइबिलिटी सर पे बोझ बढ़ रहा है, तो इसलिए लोन को हमने कर दिया क्रेडिट। आ रहा है समझ में? सेकेंड एंट्री क्या होगी? सेकेंड एंट्री, ये खर्चा है, सारे खर्चों और सारे इनकम को हम एंड में जाके कहाँ मारते हैं? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, ठीक है, ये हम देख चुके हैं। अगर आपने क्लास इलेवेंथ का फाइनल Accounts, बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, भले ही आप ट्वेल्थ में आ चुके हो, लेकिन अगर आपको अभी भी कोई कंफ्यूजन है तो मैंने जो फाइनल Accounts के क्लास इलेवेंथ के लेक्चर्स आपके लिए प्लेलिस्ट में ऐड किए हुए हैं, प्लीज़ एक बार जाके देख लेना, ठीक है, तो आपके कॉन्सेप्ट्स एकदम क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। कोई बिल्कुल भी कभी भी कुछ चीज़ को रिवाइज करने से आपका नुकसान नहीं, आपका फ़ायदा ही होगा, ठीक। तो मैंने आपको बताया था कि सारे जो खर्चे हैं उनको हम मार के कहाँ लेके जाते हैं? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। तो यहाँ पे हम मारते हैं सारे खर्चों को और यहाँ पे ले जाके हम मारते हैं सारी इनकम को, और फिर हम इवेंचुअली क्या निकालते हैं? नेट प्रॉफिट और लॉस, ठीक है। तो अब क्योंकि इंटरेस्ट ऑन लोन मेरा खर्चा है, ठीक है, उसको मुझे मारना है, तो इंटरेस्ट ऑन लोन को मैंने पहले क्या किया? डेबिट किया। अब मारूंगी तो क्या करूंगी? क्रेडिट करूंगी, तभी तो ये डेबिट और क्रेडिट कैंसिल होगा। आ रहा है समझ में? तो टू इंटरेस्ट ऑन लोन को मैं क्रेडिट करूंगी, लेकिन डेबिट किसे करूंगी? कहाँ मार के लेके जा रही हूँ? प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। तो मेरा डेबिट क्या हो जाएगा? पीएनएल अकाउंट। तो PNL account debit to interest on loan आपकी दूसरी एंट्री हो जाएगी, ठीक है, क्लियर हो गया।
तो अब जैसे यहाँ पे देखो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट हमने क्या एंट्री की, पीएनएल अकाउंट डेबिट, ठीक है, पीएनएल अकाउंट के डेबिट साइड पे क्या आ गया, टू इंटरेस्ट ऑन लोन। अब समझ में आ रहा है जर्नल एंट्री का लॉजिक? चलो बहुत बढ़िया। तो ये हमारा इंटरेस्ट ऑन लोन का कहानी हो गया। अब आप देखो जरा, अगर मैं चाहूं, ठीक है, अगर मुझे बोला गया क्वेश्चन में कि दोनों एंट्रीज करनी है तो हम दोनों दिखाएंगे, लेकिन बोला कि एक सिंगल एंट्री करो, तो क्या करेंगे, interest on loan debit cut गया, interest on loan credit cut गया, तो अब हमारे पास क्या बचा, अब हमारे पास बच्चों क्या बचेगा, देखो डेबिट में क्या बच रहा है अब आपके पास, पीएनएल अकाउंट, तो पीएनएल अकाउंट डेबिट, ठीक है, ये कट गया और ये कट गया, तो अब क्या एंट्री बचेगी, profit and loss account debit to loan account. आया समझ में? तो सीधे आप डायरेक्ट सिंगल एंट्री भी कर सकते हो, तो वही इफेक्ट आएगा उसका भी। आ रहा है समझ में? क्योंकि वैसे भी इंटरेस्ट ऑन लोन तो डेबिट क्रेडिट होके कैंसिल आउट हो ही रहा है, ठीक है, तो ये उसकी सिंगल एंट्री हो गई। चलो सेम, अब मैनेजर्स कमीशन, तो मैनेजर्स कमीशन क्या है, फर्म मैनेजर को पैसा दे रही है, कमीशन दे रही है, ठीक, तो क्या हो जाएगा, सबसे पहली entry managers, managers commission account debit, ठीक है, टू कैश अगर दे दिया है तो, ठीक है, अगर पेमेंट कर दी है हमने मैनेजर्स कमीशन की तो हम पैसा दे रहे हैं जेब से, टू कैश, ठीक है, अगर नहीं किया है तो क्या लिख दोगे, पेबल है, ठीक है, सर पे वो हमारे एक आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस बन के खड़ा होगा, तो इसको क्या लिख दोगे, कमीशन पेबल, है ना, टू मैनेजर्स कमीशन पेबल। यहाँ पे थोड़ी जगह की कमी है बट ठीक है हम मैनेज करते हैं, टू मैनेजर्स कमीशन पेबल। आ रहा है समझ में? ठीक है, तो अगर आपने मैनेजर कमीशन को आपने पेमेंट कर दिया तो टू कैश कर देना, कैश जा रहा है। अगर पेबल है तो लाइबिलिटी क्रिएट हो रही है, मतलब आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस है, अभी तक पे नहीं किया लेकिन ड्यू हो गया, तो आप क्या कर दोगे, टू मैनेजर्स कमीशन पेबल, है ना। तो पेमेंट के केस में हो जाएगा managers commission debit to cash, और अगर आउटस्टैंडिंग है तो managers commission account debit to managers commission payable account. आया समझ में? ठीक है, और सेकेंड एंट्री क्या हो जाएगी हमारी, सेम बच्चों, खर्चे को मार के लेके जाएंगे, कहाँ लेके जाएंगे मार के, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, तो profit and loss account debit, खर्चे को हमने डेबिट किया था तो मारने के लिए क्या करेंगे, क्रेडिट, तो टू मैनेजर्स कमीशन।
आया समझ में? क्लियर हुआ? ठीक है, आया समझ में? चलो नेक्स्ट, सेम बच्चों यही इसका हमारा रेंट का भी बिल्कुल same to same, rent pay किया हमने, ठीक है, तो अगर रेंट पे कर दिया है तो rent account debit to cash, ठीक है, और अगर रेंट नहीं पे किया है तो खर्चा तो डेबिट होगा ही, लेकिन टू कैश की जगह क्या हो जाएगा, टू रेंट पेबल, मतलब हमारे सर पे उधारी है। क्लियर हो गया इतना? ठीक है, और सेकेंड एंट्री क्या हो जाएगी हमारी, खर्चे को मार के लेके जा रहे हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, तो PNL account debit to rent. तो इवेंचुअली बच्चों देखो ये वाली आप एंट्री जब देखोगे और जब यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को देखोगे तो PNL account debit to interest on loan, PNL account debit to managers commission, PNL account debit to rent paid to any partner. ठीक है, तो यही बात को आपने देखो यहाँ पे दिखा दिया है, PNL account debit to interest on loan, PNL account debit to managers commission, PNL account debit to rent. ठीक है, क्लियर हो गया इतना? आया समझ में? मैं यहाँ पे ब्रैकेट में लिख देती हूँ ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। अगर पे कर दिया है, अगर पेड है तो ये आएगा और अगर आउटस्टैंडिंग है तो ये आएगा। सेम विद दिस, अगर पेड है तो ये आएगा, आउटस्टैंडिंग है तो ये आएगा। क्लियर हो? और इसके लिए कंबाइंड एंट्री जो है वो कोई ऐसी स्पेसिफिकली कोई रेलेवेंट है नहीं। ठीक है, तो ये आपका जर्नल एंट्रीज जो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से रिलेटेड था वो हो गया। आया समझ में? तो हमने ये चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट वाली चीजें जो थी वो हमने देख ली। तो अब आपको कुछ भी दे दिया जाएगा जो पीएनएल अकाउंट से रिलेटेड रहेगा, तो अब उसमें बच्चों आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ठीक है, ये एक तरीके से आपको रटना नहीं है, इसलिए मैंने बहुत लॉजिकली आपको सारी जर्नल एंट्रीज को समझाया है। तो इसको नोट कर लो, ये पीएनएल अकाउंट वाला हमारा कंप्लीट हो गया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम, ठीक है, जर्नल एंट्रीज जो हमारी पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट, अब हम आ जाते हैं पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट पे, और यहाँ पर जो ये सारी चीजें हैं, interest on drawings, interest on capital, salary, remuneration, ठीक है, ट्रांसफर टू रिजर्व, और ये हमारा जो एंड में प्रॉफिट आता है इसका, इसका क्या ट्रीटमेंट होगा, इन सब की क्या जर्नल एंट्री होगी वो हम देखते हैं। चलिए, तो सबसे पहले देख लेते हैं हमारा कौन सा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। अब सबसे पहले दिमाग आपका क्या चलना चाहिए, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ठीक है, क्या है, क्या है फर्म के लिए, क्या है, खर्चा है, ठीक है, पार्टनर कैपिटल लेके आया, हमारा रैंचो जो है वो कैपिटल लेके आया था, और उसके बदले पार्टनरशिप फर्म को उसको क्या देना पड़ा था, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देना पड़ेगा। ठीक है, तो क्या एंट्री होगी, खर्चा है तो सबसे पहले क्या हो जाएगा, डेबिट।
तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, ठीक है। इसी में मैं एक चीज और मर्ज कर रही हूं, यहां पर हमारा जो दिया हुआ है आपको salary remuneration commission to partners, तो ये भी एक तरीके से क्या है, खर्चा, तो सेम एंट्री होगी, ठीक है बच्चों। तो मैं इन दोनों की एंट्रीज आपको एक साथ करके ही बता रही हूँ। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हुआ तो interest on capital account debit होगा, और पार्टनर सैलरी या कमीशन होगा तो ये डेबिट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप अगर पार्टनर सैलरी दिया तो सैलरी अकाउंट डेबिट करना, कमीशन दिया तो कमीशन अकाउंट डेबिट करना, ठीक है। ये आपने किया डेबिट, ठीक है। टू, अब क्रेडिट क्या करेंगे, तो रैंचो लेकर आया सपोज दस हज़ार का कैपिटल, ठीक है, और सपोज मैं उसको दो हज़ार रुपये उस पर इंटरेस्ट दे रही हूँ, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दे रही हूँ, ठीक है। तो क्या करते हैं बच्चों, दस हज़ार का कैपिटल है, उस पर दो हज़ार इंटरेस्ट दे रहे हैं, तो वो दो हज़ार से हम, हम उसको रैंचो को ऐसे पेमेंट नहीं करते हैं इंटरेस्ट का, हम उस इंटरेस्ट को अब उसके कैपिटल में ही जोड़ देते हैं, उससे उसका कैपिटल को बढ़ा देते हैं। तो इसलिए हम क्या कर रहे हैं, interest on capital account debit, credit क्या हो जाएगा, हमारा पार्टनर का कैपिटल को हम बढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो हमारा लाइबिलिटी साइड पे आता है कैपिटल हमेशा, तो उसको बढ़ा रहे हैं, तो उसको हम क्या करेंगे, क्रेडिट करेंगे। आया समझ में? जब लाइबिलिटी बढ़ती है तो क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। तो इसीलिए मैं इतना डिटेल में, मैं चाहती तो मैं आपको सारी एंट्रीज रटवा देती क्लास में, लेकिन मैं आपको एक एक एंट्री इसलिए समझा रही हूँ ताकि आपको ज़रूरी नहीं है कि एग्जैक्ट सेम चीज़ें आए, हो सकता है कुछ एक दो चीज़ें और आ जाएं इसके अलावा, तो आपको एंट्री खुद से बनानी आनी चाहिए। जर्नल एंट्री को कभी रटना मत, आपको खुद से बनाना आना चाहिए कि आपको क्या जर्नल एंट्री करना है, ठीक है। तो टू पार्टनर्स हम यहाँ पे लिख देंगे कैपिटल और करंट अकाउंट। ये क्या होता है करंट अकाउंट, ये सब हम देखेंगे अभी, अभी आप बस इतना लिख लो, एक तरीके से बस ये मान लो कि वो पार्टनर का कैपिटल अकाउंट ही है। आया समझ में? तो पहली एंट्री तो ये हो जाएगी, जैसे आपने यहाँ पे क्या किया था, interest on loan account debit to loan account, है ना। तो उसी तरह से आपने क्या किया यहाँ पे, यहाँ पे एक तरीके से कैपिटल क्या होता है, लोन ही होता है पार्टनरशिप फर्म के लिए, तो interest on capital account debit to partners capital account, ठीक है। आया समझ में? सैलरी हुई तो सैलरी अकाउंट डेबिट, तो सैलरी भी हम खर्चा डेबिट करेंगे और उतने से पार्टनर का कैपिटल हम बढ़ा देंगे। कमीशन देना है पार्टनर को, ठीक है, तो कमीशन को डेबिट करेंगे और उतने से पार्टनर का कैपिटल अकाउंट हम बढ़ा देंगे। तो इसलिए हम पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट को क्रेडिट कर रहे हैं। ये सारे जो भी हमारे हमें चीज़ें पार्टनर्स को देनी है, चाहे वो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो, सैलरी हो या कमीशन हो, वो हम उसके कैपिटल अकाउंट में जाके ट्रांसफर कर देते हैं और कैपिटल अकाउंट को बढ़ा देते हैं। आया समझ में? उतने अमाउंट से क्लियर हो गया। अब क्योंकि ये खर्चा है, खर्चा हमें मारना है, तो खर्चा मारने के लिए ये डेबिट किया है तो मारने के लिए क्या करेंगे, क्रेडिट। तो यहाँ पे लिख लो टू इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, या सैलरी या कमीशन, जो भी डेबिट किया है हमने उसको हम यहाँ पे मार के क्या करेंगे, क्रेडिट। और डेबिट क्या करेंगे, डेबिट क्या करेंगे, मार के उसको कहाँ लेके जा रहे हैं हम, ध्यान से देखो, मार के कहाँ लेके जा रहे हैं, profit and loss appropriation account में। तो पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट में हम उसको मार के लेके जा रहे हैं, तो PNL appropriation account debit to interest on capital to salary remuneration. देखो बस यही एंट्री हम कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, profit and loss account appropriation, PNL account, एक minute, PNL appropriation account account debit to interest on capital. आया समझ में? तो पहले हमने खर्चे को ड्यू करने की एंट्री करी, फिर हमने खर्चे को मार के पीएनएल अप्रोप्रिएशन में ले जाने की एंट्री करी। क्लियर? इतना समझ में आ गया? तो बस अब इसकी कंबाइंड एंट्री क्या हो जाएगी बच्चों, देखो ये कट जाएगा डेबिट क्रेडिट, तो क्या बचेगा, पीएनएल अप्रोप्रिएशन डेबिट, तो पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट डेबिट, थोड़ी जगह की कमी हो रही है हमें, लेकिन ठीक है हम मैनेज करेंगे। PNL appropriation account debit to, तो ये हट, ये हट गया, ये हट गया, तो अब क्या बच रहा है, PNL appropriation account debit to partners capital, to partners capital और करंट अकाउंट। आया समझ में? चलिए अब हम आ जाते हैं इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स को लेके, ठीक है। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स पे हमारा क्या होता है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स देखो जरा इधर आ जाओ, आपने ये सब देख लिया, आपने ये भी देख लिया और आपने ये भी देख लिया, ठीक। अब आपका रिजर्व ऑफ प्रॉफिट को हम सबसे एंड में देखेंगे। अब आपका एक एडजस्टमेंट क्या बचा हुआ है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स का, ठीक है। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स का एडजस्टमेंट क्या हो रहा है, ध्यान से। पार्टनर ड्राइंग लेके गया, राजू ने पार्टनरशिप फर्म से उधारी ली, ड्राइंग्स अपने कैपिटल में से थोड़ा पैसा निकाल लिया, उसको ज़रूरत थी, तो पार्टनरशिप फर्म ने उसके बदले में उससे क्या लिया, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। तो पार्टनरशिप फर्म को क्या हुआ, मिला, ठीक है।
तो हमारी पार्टनरशिप फर्म को मिला। और जब मिलेगा तो क्या होता है बच्चों, जब मिलती है, जब इनकम होती है, खर्चा होता है तो डेबिट होता है, इनकम होता है तो क्या होता है, to interest on drawings, credit करेंगे। आया समझ में? तो डेबिट क्या करेंगे, जब खर्चा ड्यू करते हैं तो उसको हम किसके साथ कहाँ पर जाके ड्यू करते हैं, पार्टनर कैपिटल से एडजस्ट करते हैं। सिमिलरली जब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स ड्यू करेंगे, जब हम खर्चे को डेबिट करते हैं तो उससे पार्टनर कैपिटल को बढ़ाते हैं, ठीक है। जब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स हमें पार्टनर से लेना है तो उसको हम उसके कैपिटल से ही माइन काट लेंगे, उससे उसका कैपिटल कम कर देंगे। तो बस यहाँ पे डेबिट क्या कर दोगे। इस तरह से जैसे मैं आपको समझा रही हूँ, आप समझोगे ना तो आपको कभी भी जर्नल एंट्री में कंफ्यूजन नहीं होगा। मैं नहीं चाहती कि आप रटो और आपको फ्यूचर में जाके परेशानी हो, ठीक है। तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट या करंट अकाउंट डेबिट, तो हम पार्टनर के करंट या कैपिटल अकाउंट से एडजस्ट कर लेंगे अपना इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स को। आया समझ में? तो उतने से हम क्या करेंगे, पार्टनर कैपिटल या करंट अकाउंट को कम कर देंगे, तभी हम उसको क्या कर रहे हैं, डेबिट कर रहे हैं। कम क्यों करेंगे, क्योंकि हमें उससे लेना है, देना है तो कैपिटल को बढ़ाएंगे, उसके कैपिटल को इंक्रीज करेंगे। अगर उससे लेना है तो उसका उतने से हम कैपिटल को कम कर देंगे, ठीक है। आया समझ में? चलो सेकेंड, सेकेंड एंट्री क्या हो जाएगी, चलो देखो ध्यान से। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स को हमने क्या किया था, क्रेडिट। अब मारने के लिए क्या करना पड़ेगा, डेबिट। तो interest on drawings account debit, ठीक है। और कहाँ मार के ले, लेके जा रहे हैं हम, पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट में, ठीक है। तो पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट क्या हो रहा है, क्रेडिट। अब अगर आप यहां देखोगे तो पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट के क्रेडिट साइड पे क्या आ रहा है, बाय इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स। आ रहा है समझ में? इसलिए पीएनएल अप्रोप्रिएशन को हमने क्या किया, क्रेडिट, और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स को हमने क्या किया, डेबिट। मारने के, मार के हम ट्रांसफर कर रहे हैं पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट के क्रेडिट साइड पे, ठीक है, क्योंकि पीएनएल अप्रोप्रिएशन के क्रेडिट साइड पे सारी इनकम एंड गेन्स आते हैं और डेबिट साइड पे जितने भी खर्चे वगैरह हैं वो आएंगे। क्लियर हो गया इतना? इसकी भी कंबाइंड एंट्री क्या हो जाएगी बताओ जरा। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग क्रेडिट हुआ, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग डेबिट हुआ, तो ये तो हट गया। अब क्या बचा, पार्टनर कैपिटल और करंट अकाउंट डेबिट कर लेते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं partners capital और current account debit to PNL appropriation account. आया समझ में? तो इसकी डायरेक्ट आप कंबाइंड एंट्री भी कर सकते हो। क्लियर हो गया इतना? आया समझ में? चलिए अब नेक्स्ट क्या होगा, रिजर्व। ठीक है, तो हम क्या कर रहे हैं अपने एक तरीके से जो हमारे प्रॉफिट्स बच रहे हैं उसमें से एक हिस्सा हम अलग करके रख रहे हैं, अपनी गुल्लक में डाल रहे हैं। याद है रिजर्व में हम ट्रांसफर टू रिजर्व में करते थे वो, है ना। तो बस कुछ नहीं करना, पीएनएल अकाउंट का डेबिट साइड पे क्या आ रहा है, टू रिजर्व, तो बस वही लिख दो, बड़ा सिंपल है ये तो। तो यहाँ पे लिख देंगे हम PNL appropriation account debit to reserve. Clear हो गया इतना? तो इसकी तो कुछ कंबाइंड एंट्री होगी नहीं है, वैसे ही सिंगल एंट्री है तो इररिलेवेंट हो गया, हो गया ये। चलो अब इसका भी देख लिया आपने। अब प्रॉफिट को ट्रांसफर हम कर रहे हैं, ठीक है, तो प्रॉफिट की क्या एंट्री होगी, पीएनएल अप्रोप्रिएशन के डेबिट साइड में आ रहा है प्रॉफिट, तो वापस से पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट डेबिट, ठीक है। अब ये प्रॉफिट को बच्चों हम कहाँ पे भेजेंगे, कहाँ पे भेजेंगे प्रॉफिट, जो आपका जो डिस्ट्रीब्यूटेबल या डिविजिबल प्रॉफिट इवेंचुअली जो बचता है हमारा ये वाला, ठीक है, ये मैंने बोला था केक का जो आखिरी पीस होता है, सारे एडजस्टमेंट सारे खर्चों के बाद, ठीक है, जो हम पार्टनर्स में डिवाइड करने वाले हैं, ठीक। तो ये हम इवेंचुअली जब पार्टनर्स में डिवाइड करना है तो हम इवेंचुअली कहाँ भेजेंगे, पार्टनर्स के उनके कैपिटल अकाउंट में, ठीक है। तो ये प्रॉफिट किस कैसे एंट्री कर दोगे प्रॉफिट की, पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट डेबिट, जितना भी बैलेंस पूरा डेबिट बैलेंस प्रॉफिट का बचा है उसको हम डेबिट करके कहाँ ले जाएंगे इसको, हम इसको ले जाएंगे हम पार्टनर्स कैपिटल और करंट अकाउंट में। आया समझ में? तो उस प्रॉफिट से हम कैपिटल अकाउंट, जैसे हम क्या करते थे बच्चों, इवेंचुअली प्रॉफिट को जाके हम कैपिटल में ऐड करते थे, याद आ रहा है, जब हम नॉर्मल सोल प्रोपराइटर का करते थे या इवन हम जब एनपीओ का करते थे तो जो सरप्लस आता था उसको हम जाके कैपिटल में ऐड करते थे। तो यहाँ पर भी जो हमारा डिस्ट्रीब्यूटेबल या डिविजिबल प्रॉफिट जो एंड में बचता है पीएनएल अप्रोप्रिएशन के, उसको हम पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में जाके ट्रांसफर कर रहे हैं, ऐड कर रहे हैं एक तरीके से। आया समझ में, क्लियर हुआ?
उतने से हम उनका कैपिटल बढ़ा रहे हैं। तो बेसिकली ये सारा आपको जर्नल एंट्री का मैंने आपको लॉजिक वाइज समझा दिया, ठीक है। कोई डाउट तो नहीं है, और कोई डाउट हो तो पूछ लो, क्लियर है इतना? तो बेसिकली अगर रिजर्व वाले में दिक्कत हो रही तो कुछ नहीं हो रहा, केक का एक टुकड़ा हम बस अपना बचा के रख रहे हैं कि हम फ्यूचर में खाएंगे, ये बेसिकली वो चीज़ है। आया समझ में कि हम अपना, हमारे पास अभी बहुत सारा पैसा आ गया तो हमारे प्रॉफिट में से हमने एक हिस्सा अपने गुल्लक में डाल दिया कि कभी फ्यूचर में यूज़ करना, इस करना हुआ तो हम इस गुल्लक में से यूज़ कर लेंगे। तो रिजर्व और कुछ नहीं, हमारा गुल्लक है, ठीक। तो चलो इसको नोट कर लो, ये पीएनएल अप्रोप्रिएशन की सारी एंट्रीज हमने कर ली, तो आपने सारी एंट्रीज देख ली, interest on capital, salary, remuneration, commission, ठीक है। उसके बाद transfer to reserve, profit, interest on drawings, और बाकी नेट प्रॉफिट यहाँ से यहाँ लिखने की तो कुछ एंट्री नहीं होती, ठीक है। तो ये आप जर्नल एंट्री इसकी भी नोट कर लो पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट की। चलिए बच्चों, तो आज के कॉन्सेप्ट वाले वीडियो में हम लोगों ने, ठीक है, कुछ बेसिक चीज़ें समझी। आपको जो ये दो टर्म्स में कंफ्यूज हो सकते थे उसको लेके मैंने आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर किए, और उसके बाद हमने जर्नल एंट्रीज देखी मेजरली पीएनएल अकाउंट वाली जो चीज़ थी और हमारी पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट वाली जो चीज़ थी, जो आपके appropriation against appropriation of profit जो है उसकी कैसी एंट्रीज होंगी और चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट वाले कैसी एंट्रीज होंगी। क्लियर हो गया इतना? तो हमारा कॉन्सेप्ट वाला आज पार्ट थ्री जो वीडियो है वो यहीं एंड होता है। आगे आने वाले में भी, आगे आने वाले वीडियोस में भी हम बहुत अच्छे और इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स पढ़ने वाले हैं पार्टनरशिप को लेके, तो प्लीज़ बने रहिएगा, स्टे ट्यून्ड। जल्दी मिलते हैं ब्रेक के बाद, तब तक के लिए गुड बाय।